नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel music study पर। आज का जो ये लेक्चर है इसमें हम देखने वाले हैं कि जो एनटीए संस्था है जो अभी एग्ज़ाम लेती है, तो इस संस्था ने अभी फ़िलहाल जो रूल रेगुलेशंस चेंज हुए हैं उसके हिसाब से जो यूजी है, पीजी है, एमफिल, पीएचडी है, एमफिल तो खैर अभी हट चुका है, लेकिन सभी के जो कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम जो होने लग गए हैं वो अभी एनटीए कंडक्ट करवा रही है। तो अभी हाल ही में जो हमारा एग्ज़ाम हुआ है, CUET ने जो एग्ज़ाम लिया म्यूज़िक का, जो एमए वालों के लिए था, उसको आज हम देखने वाले हैं। तो CUET की फुल फॉर्म क्या होती है? Common university entrance test. तो ये जो टेस्ट है हमारा भी जून 2023 में हुआ था और इसकी टेस्ट की डेट क्या थी? 15 जून 2023। अभी हाल ही में इसकी आंसर की आई है। तो देखते हैं इसमें जो एंट्रेंस टेस्ट जो अभी यूनिवर्सिटी के द्वारा लिया है, ये नई प्रथा इन्होंने शुरू की है। तो इसमें किस तरह के जो क्वेश्चंस हैं वो एमए लेवल पर आते हैं। जो बच्चे बैचलर कंप्लीट करके जब मास्टर में आते हैं एडमिशन लेने के लिए, तो उनको इस दौर से गुजरना पड़ता है, इस एग्जाम से गुजरना पड़ता है। तो इस एग्जाम को लेकर के काफ़ी क्वेरीज रहती है स्टूडेंट्स के मन में कि किस तरह से तैयारी करें, कैसा क्वेश्चन पेपर आता होगा, है ना। तो ये सब चीज़ें आज हम देखने वाले हैं। तो इस क्वेश्चन पेपर को आज हम सोल्व करेंगे। तो इसमें टोटल जो शेड्यूल है इसका, ये जो पेपर लेते हैं इसमें एक बार मैं आप लोगों को बता दूं कि टोटल इसमें 100 क्वेश्चन आते हैं। 100 में से जो स्टार्टिंग के 25 जो क्वेश्चन है वो इनके होते हैं जनरल क्वेश्चन। ठीक है, जनरल क्वेश्चन ये पूछते हैं, जैसे मैथ है, रीजनिंग है, और आपका क्या बोलते हैं जो करंट में अभी चल रहा है जीके है, इस तरह के या साइंस के कुछ थोड़े बहुत क्वेश्चन आपको घुसा देंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन जो है 25 क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। बाकी के जो बच गए 75 क्वेश्चन, ये क्या है, ये पूरा किस पे रहता है हमारा, <clears throat> पूरा म्यूजिक के क्वेश्चन आते हैं इसमें 75। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग ये वाला जो पार्ट है इसका 75 क्वेश्चन का ये हम देखने वाले हैं। तो किस तरह के क्वेश्चन इसमें होते हैं, चलो देखते हैं, शुरू करते हैं इस क्लास को। ये हमारा लास्ट 25वां क्वेश्चन है, ये फर्स्ट पार्ट खत्म हुआ। उसके बाद सेकंड पार्ट हमारा यहाँ से स्टार्ट होता है, सेक्शन बी जो है हमारा म्यूजिक जो है हिंदुस्तानी के लिए। इसमें 26 नंबर जो क्वेश्चन है, इसमें उन्होंने बात की है कि निम्नलिखित में से किस राग में दोनों गंधार तथा दोनों निषाद का प्रयोग होता है। अब इनमें से कौन सा ऐसा राग है जिसमें दोनों गंधार यानी कोमल गंधार और शुद्ध गंधार और दोनों निषाद यानी कोमल निषाद और शुद्ध निषाद का प्रयोग होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं किसमें होगा। तो इसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं कि अभी जो चार ऑप्शन दे रखे हैं, वृंदावनी सारंग है, रामकली है, जयजयवंती है, मुल्तानी है, तो इनको बारी बारी से हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम वृंदावनी सारंग की अगर हम बात करें तो इसमें दोनों निषाद लगते हैं, बिल्कुल सही बात है, कोमल निषाद और शुद्ध निषाद। रामकली की अगर बात करें तो ये किस थाट से आ जाता है हमारा, भैरव थाट से, ठीक है। लेकिन इसमें भैरव में क्या होता है हमारा, रेधा कोमल, और जिस वजह से ये ऑप्शन हमारा एलिमिनेट हो जाता है, ये ये हट गया हमारा। और अगर रामकली की अगर बात करें तो इसमें कौन कौन से स्वर लगते हैं, एक बार ये भी मैं बता देता हूँ। आप कई राग ऐसे होते हैं जैसे कि भैरव थाट में आता है, ऐसा मत समझना कि इसमें रे धाई कोमल लगेगा, बाकी कुछ लगेंगे नहीं ना। तो कुछ अपवाद के रूप में भी कई राग ऐसे होती हैं, तो वो पढ़ने से हमें पता चलेगा। जैसे इसकी बात करें हम रामकली की, तो इसमें कौन कौन से स्वर लगते हैं, रे कोमल लगेगा, दोनों मध्यम लगते हैं इसमें, ठीक है, दैवत कोमल भी लगता है और दोनों निषाद भी लगते हैं, ठीक है। इस तरह का ये राग है जिसमें ये सभी स्वर का प्रयोग किया जाता है। तो अब यहाँ पे एक क्वेश्चन क्या आपको बोल रहा था कि दोनों गंधार और दोनों निषाद जिसमें यूज होते हैं, वो आप बताइए कौन सा ऑप्शन हो सकता है इनमें। तो हमारा रामकली भी नहीं होगा। अगला ये वृंदावनी सारंग में दोनों निषाद है, ये भी नहीं होगा। जयजयवंती की बात करें तो जयजयवंती में दोनों गंधार लगते हैं और दोनों निषाद भी लगते हैं, ठीक है। और मुल्तानी की बात करें तो तोड़ी राग से ठाट से आ जाता है, तो इसमें कौन कौन से स्वर लगेंगे, इसमें रेगा धा कोमल और मा तीव्र। तो अब यहाँ पे क्या हमारा आंसर आया, जयजयवंती। जयजयवंती एक ऐसा राग है जिसमें दोनों गंधार और दोनों निषाद का प्रयोग होता है। और इसमें एक क्वेश्चन बहुत एग्जामों में पूछा भी गया है कि निम्नलिखित में से संधि प्रकाश राग को बताइए, ठीक है, संधि प्रकाश राग। तो इस चीज को भी आप नोट डाउन कर ले। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, नेट में भी पूछा जा चुका है, बाकी जो एग्जाम्स होते हैं जैसे KVS है, NVS है, इनमें भी काफी ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होकर के आया है। तो संधि प्रकाश राग की अगर हम बात करें तो क्या होता है, कौन सा राग है इसमें, जयजयवंती। तो इस तरह के जो है क्वेश्चन को हम देखते हुए चलेंगे। अभी जो क्लासेस हमारी चल रही हैं, अभी ugc NET की जो क्लास है उसका नया बैच हमारा स्टार्ट हो चुका है। और सबसे अच्छी चीज़ मैं ये बताना चाहता हूँ कि अभी जो रिसेंटली जो एग्ज़ाम हुआ है जून के अंदर 2023 में, इसमें म्यूजिक के जैसे टोटल 100 क्वेश्चन जो आए थे, इन 100 क्वेश्चन में से लगभग 6 क्वेश्चन ऐसे थे जो कुछ बाहर से आए थे, बाकी के 94 के आसपास क्वेश्चन ऐसे थे जो मैंने क्लास में करवाए हैं, उन्हीं में से वो क्वेश्चन आए हुए हैं। और ये भी एक मैं अपने स्टूडेंट्स की अच्छी चीज़ मानता हूँ कि स्टूडेंट्स मेरे पास लिमिटेड रहते हैं, लेकिन आते हैं, वो पढ़ाई करते हैं अच्छे तरीके से मन लगा के, और वो अपना रिजल्ट भी अच्छा दे करके जाते हैं। तो हर बैच में लगभग पाँच छः बच्चे ऐसे हैं जो नेट अपना निकाल लेते हैं और जेआरएफ निकाल लेते हैं।
तो लगभग मेरे पास जो संख्या है वो इतनी नहीं है, एक लिमिटेड रहती है, लेकिन फिर भी उसमें से स्कोर जो है बहुत अच्छा आ रहा है। और अभी जो पिछले फरवरी में जो हुआ था उसमें 92 क्वेश्चन ऐसे थे जो मैंने जो पढ़ाए थे क्लास उसमें से आए थे, और बाकी जैसे हर मैं संडे को जो टेस्ट लेता हूँ उन टेस्टों में से 5 से 6 क्वेश्चन आते थे तो यूं क्यू एग्जाम में उठ करके आए हुए थे। ये जो बाकी जो क्लासेस ज्वाइन कर रखी है बच्चे उनको पता होगा इस बात का। अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। हिंदुस्तानी संगीत का कौन सा थाट पाश्चात्य संगीत के माइनर सप्तक, ठीक है, माइनर सप्तक के समान है। तो माइनर सप्तक क्या हो गया, अगर यहाँ पे बात करें कि शुद्ध यानी मेजर सप्तक की, ठीक है, ये कॉमन वाली बात है, इसको ध्यान रखना, तो हमेशा हमारा क्या जाएगा, बिलावल। लेकिन अगर माइनर की बात करते तो माइनर में हमारा आंसर क्या आएगा, आसावरी। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, आसावरी में गाधानी कोमल होता है। जैसे आपने हारमोनियम या कीबोर्ड जैसे आप प्ले करते हैं तो उसमें कोड्स वगैरह आप जब लगाते हैं तो उसमें हमारा जैसे कि एग्जाम्पल एक कोड मैं ले लेता हूँ सागापा, ठीक है, तो ये हमारा मेजर कोड हो गया। अब इसमें अगर हम गंधार को कोमल कर देंगे तो वो हमारा क्या हो गया, माइनर कोड हो गया। ठीक है, तो इस तरह से जैसे गाधानी है ये माइनर कोड के अंदर आते हैं, इसलिए इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, आसावरी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूची एक को सूची दो से मिलाइए। चलो देखते हैं। सबसे पहले हम इसमें बात करें तो बेहतर जो मेल है, देखो ऐसे क्वेश्चन के लिए ना आप एक थोड़ा कॉमन सेंस लगाया करो। आ, मैं अभी देखो बताता हूँ कैसे आपको क्या करना होता है ऐसे क्वेश्चनों के लिए। तो बेहतर मेल करता यानी बेहतर जो मेल है वो किसने बताए, तो ये सभी को पता होगा बेहतर मेल किसने बताए थे, चतुर्दंडी प्रकाशिका ग्रंथ के अंदर। ठीक है, तो अब इसका ए का किस में मैच हो जाएगा, चार के अंदर। तो अब आप देखो ऑप्शन में जाकर के कि ए का चार किस में आ रहा है, इसमें आ रहा है, इसमें नहीं आ रहा ना इसमें आ रहा और ना ही ए का चार इसमें आ रहा। हमारा क्या आ गया आंसर, एक। ठीक है, तो एक अगर आपको पता है तो इसमें आराम से आंसर आप निकाल सकते हो। आइए एसएससी या यूपीएससी टाइप के ऐसे कोई एग्जाम होता है या कोई उसमें भी क्या होता है कि जो पेपर ये जो है हमारे ऑप्शन है इसको थोड़ा घुमा करके दे देता है। ठीक है, तो ए जो है इसका फोर है, इसमें भी एक का फोर मिलेगा, इसमें भी फोर मिलेगा, इसमें फोर मिलेगा। जो इजी आप ढूंढ सकते हैं उसको ऐसे करके फंसा देते हैं। लेकिन म्यूजिक वालों की चीज़ थोड़ी अच्छी है, या आप चाहे नेट में भी देख लो और या फिर कोई भी एग्जाम हो तो उसमें एक ऑप्शन जो है थोड़े से ठीक डाल देते हैं ताकि इसमें आंसर तक आराम से पहुंचा जा सके। क्लियर है। अब बारह थाटों का जन्य रागों का वर्गीकरण जिन्होंने बताया है राग तरंगिणी के अंदर। ये चीजें काफी इंपॉर्टेंट है और ये क्लासेस में मैंने करवाई भी हुई है, तो इनको अगर आप कर लेते हैं तो कोई भी एग्जाम हो आप उनको आराम से इजीली इनको कर सकते हैं। और वीणा पर चौदह स्वरों की स्थापना किसने की है, स्वरमिल कलानिधि ग्रंथ के अंदर। क्लियर। और लास्ट में हमारा आ जाता है अंतर्भाषा रागों की। ठीक है, तो रागांग, भाषांग, क्रियांग, उपांग, तो ये सब ना भाषा राग, इन सब की चर्चा किसमें की गई है, संगीत रत्नाकर ग्रंथ में। इनको आप नोट डाउन करके रख लेना।
अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, पाश्चात्य संगीत में ऑस्ट्रिया के प्रसिद्ध रचनाकार है। तो इसमें अगर मैं बात करूं बीथोवन की, तो बीथोवन जो है वो कहाँ के थे? जर्मन के थे, जर्मनी के, ठीक है। और बाक है ये भी जर्मनी के थे, हैंडल है ये भी जर्मनी के थे। अब बच गए कौन? मोजार्ट, ये कहाँ के थे? ऑस्ट्रिया के। इस चीज का ध्यान रखना। तो इसका आंसर हमारा क्या जाएगा 29 का फर्स्ट। इन तालों में तीसरी मात्रा पर ताली है। अच्छा चलो अच्छा क्वेश्चन है, किस मात्रा पर तीसरी, इन जो ताल है इनके पहले एक बार आपको पता होना चाहिए कितनी कितनी मात्रा की होती है। जब ताल 10 मात्रा की है, रूपक तीव्रा पास्तो, ये तीन ताल जो हमारी 7 मात्रा की होती है। उसके बाद हम बात करें आडा चार ताल की, तो ये 14 मात्रा की होती है। एक ताल हमारी कितनी मात्रा की होती है? 12 मात्रा की होती है। अब इनकी विभाग की बात करें तो दो तीन दो तीन के विभाग होते हैं, और रूपक में 3 2 2 के विभाग होते हैं, और आडा चार ताल है इसमें 2 2 के विभाग होते हैं। 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, और एक ताल है इसमें भी हमारे 2 2 के विभाग होंगे, 2 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12। अब यहाँ पे तीसरी मात्रा की बात की गई है, ठीक है, किन तालों में तीसरी मात्रा पर क्या है? ताली है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन को पढ़ना बड़ा जरूरी है। यहाँ ताली की जगह कई बार स्टूडेंट जल्दबाजी में क्या पढ़ लेते हैं, खाली, ठीक है, तो खाली नहीं ताली है, इसको ध्यान से पढ़ के करना। तो अब यहाँ दो मात्रा तो हमारी यहाँ पे हो गई, ठीक है, दो मात्रा यहाँ पे हो गई, तो अब तीसरी मात्रा हमारी यहाँ पे आ रही है, क्लियर। तो इसमें हमारा क्या हो गया, इस पे ताली है, तो ये हमारा एक आंसर ये हो जाएगा। देखते हैं ए, अच्छा दो ऑप्शन चूज करने इसमें, तो इसका हमारा रहेगा <clears throat> अगला जो रूपक की अगर हम बात करते हैं, रूपक ताल में जो खाली है हमारी वो पहली पे रहेगी, और आडा चार ताल की अगर हम बात करें तो इसमें हमारी खाली कौन सी पे रहती है, पांचवी मात्रा पे, नौवीं पे और तेरहवीं मात्रा पे, ये हमारी खाली बताई गई इसमें। और इसमें पहली मात्रा के ऊपर खाली है, और इसमें छठी मात्रा के ऊपर खाली रहेगी हमारी जब ताल में। और एक ताल में खाली कितने पे होती है, तीसरी मात्रा पर और सातवीं मात्रा पर। इसमें हमारा आंसर क्या जाएगा, एक तो हमारी जपताल है, और तीसरी मात्रा की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पांचवी पर खाली आ रहा है, तो ये एक हमारा ये आ जाएगा। आप कई स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाएंगे कि सर आपने रूपक का क्यों नहीं लिया, क्योंकि इसमें पहला जो विभाग है वो तीन मात्रा का है, ठीक है, जैसे कि 1 2 3 4 पाँच छः सात मात्रा की हमारी रूपक ताल हो गई। तो एक विभाग हमारा तीन मात्रा का ये हो गया और दो दो मात्रा के ये हो गए, ठीक है। तो अब यहाँ पे तीसरी मात्रा की बात की इन्होंने, तो तीसरी मात्रा पर ताली, ठीक है, तो तीसरी मात्रा पर नहीं, यहाँ पे या तो पहली पे या चौथी पे या छठी की बात यहाँ पे चल रही है, इसलिए हमारा ये ऑप्शन हमारा एलिमिनेट हो जाएगा, कट जाएगा। तो इसमें हमारी तीसरी मात्रा पर क्या है, खाली है, तो ये अभी हमारा कट गया, तो बच गया क्या हमारा ए और सी। तो ए और सी हमारा किस में दे रखा है, सेकेंड ऑप्शन में, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इसका। उसके बाद आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अच्छा, तो ये तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। भरत ने कौन से ग्रंथ की रचना की है? नाट्यशास्त्र। ये बड़े कॉमन वाली बात है। अब वही आप एक थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा ले, डी का फर्स्ट में मैच हुआ है तो ऑप्शन में देख लो डी का फर्स्ट किस में है, नहीं है इसमें, तो ये हमारा कट गया। डी का फर्स्ट इसमें भी नहीं है, ये भी कट गया। डी का फर्स्ट इसमें भी नहीं है, ये भी कट गया। और डी का फर्स्ट इसमें, तो हमारा आंसर क्या आ गया, चार आ गया, ठीक है। आग बंद करके इस पर टिक लगा दो। तो इस तरह के अगर मान लो कि यहाँ पे भरत नहीं होता, अगर कुछ और भी होता तो भी इसको आप आराम से कर सकते थे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे वेंकट मखी है, इन्होंने कौन सा ग्रंथ लिखा था, चतुर्दंडी प्रकाशिका, जिसमें बेहतर मेल बताए हैं। अभी पीछे जो क्वेश्चन गया था ना कि बेहतर मेल किस ग्रंथ में बताई है, चतुर्दंडी प्रकाशिका में, किसने लिखा था, वेंकट मखी ने। अगर ये भी पता है तो आप जैसे बी का इसमें चार में मैच हुआ है, तो बी का चार किसमें दे रखा है, अब वापस से देख लो, बी का चार इसमें नहीं है, ये भी कट गया, इसमें भी नहीं है, ये भी कट गया, इसमें भी नहीं है, इसमें है हमारा, तो इसलिए आंसर क्या आएगा, चार। तो ऐसे करके आप सबसे पहले ऐसे क्वेश्चनों में क्या किया करो कि जैसे आपको यहाँ पे चार नाम दे रखे हैं तो उसमें से ऐसा कोई ऑप्शन ढूंढो कि जो आपको सबसे ज़्यादा अच्छे से पता है उसके बारे में। अगर इधर वालों में नहीं पता है, थोड़ा कंफ्यूजन है, तो आप इधर वाली लिस्ट में भी देख सकते हैं, इसमें कौन सा ऐसा नाम है जिसके बारे में आपको अच्छे से पता हो, तो किसी चीज़ के बारे में भी हो सकता है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। कौन सा वर्ण का प्रकार नहीं है? अब इसमें कौन सा नहीं होगा हमारा? सबसे पहले तो हम देखते हैं कि वर्ण के कितने प्रकार होते हैं, चार, ठीक है। चार कौन कौन से? आप ऑप्शन को देख करके कई बार दिमाग घूम जाता है, क्योंकि ऑप्शन भी ऐसे डालते हैं वो कंफ्यूज करने के लिए कि स्टूडेंट थोड़ा हो जाए, उसको ये चीज़ समझ में ना आए, तो इसलिए थोड़ा सा ये इस तरह के घुमा फिरा करके डालेंगे और ऐसे रिलेट करते हुए कि आप जब सोचने पर मजबूर भी होंगे तो भी आप उस तक नहीं पहुंच पाएंगे। और ये गलती अक्सर कब होती है, जब आपकी एक ना एक एवरेज एवरेज तैयारी होती है, हाँ ठीक है पता है, पढ़ा तो याद आ गया, नहीं पढ़ा तो भूल गए, है ना, उस केस में ये दिक्कतें हो जाती है। तो आपको एक सटीक एक एक चीज़ का पता होना चाहिए। तो वर्ण के कितने प्रकार होते हैं, चार। कौन कौन से? पहला हमारा स्थायी, आरोही, अवरोही, लास्ट संचारी। जब आपको ये चीज पता होगी तो आप आराम से इसको क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो आरोही हमारा है इसमें बिल्कुल, अवरोही ये नहीं है इसमें, संचारी ये भी है, स्थायी ये भी है, लेकिन इन्होंने पूछा क्या है, कौन सा वर्ण का प्रकार नहीं है। अब नहीं में हमारा आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं।
हाँ बत्तीस के बाद हाँ तैतीस। एस एन रतनजनकर का संबंध किस घराने से है? तो घराने वाले अगर आपने देखो, घराने के क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि आप इतने सारे घराने हैं, उस घरानों की अगर शुरुआत किसने की, उसके बाद उनके वंशज कौन रहे, ठीक है, उनके वंशज कौन रहे, ठीक है, उसके बाद उनके पुत्र कौन थे, उन्होंने कैसे शिक्षा प्राप्त की, ऐसे करके उनके जो है ना टेबल एक ग्राफ सा बनता चला जाता है। तो ऐसे आप एक घराने तो बड़ा मुश्किल से आप रट के उसको याद कर सकते हैं। उसके बाद आपने दूसरा घराना को याद किया तो चलो आपने जैसे तैसे करके वो भी याद कर लिया। और ऐसे करके आप अगर संगीत के लगभग पंद्रह बीस घराने हैं, ऐसे अगर आप पंद्रह बीस घरानों को याद करोगे तो आप एकदम पूरा दिमाग में का दही हो जाएगा, याद करते करते जो आपने पहले याद किया वो निकल जाएगा। तो ऐसी चीज़ों के लिए हम क्या कर सकते हैं कि जिससे ये चीज़ें याद रख सकें। तो आ, मेरे ख्याल से जो स्टूडेंट्स अभी क्लास देख रहे हैं, जिन्होंने मेरा कोर्स लिया हुआ है, तो उनको मैंने लगभग दो सौ के आसपास नॉर्मल से क्वेश्चन मैंने दिए हैं, क्वेश्चन आंसर। यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है और उसका यहाँ पे एक, एक लाइन में आंसर है ना, छोटे छोटे एक एक दो दो लाइन के एक लाइन का आंसर क्वेश्चन है, एक एक शब्द का उसका आंसर हो गया। तो ऐसे करके लगभग दो सौ क्वेश्चन मैंने दिए हैं। उन दो सौ क्वेश्चन में से आप किसी भी एग्जाम में बैठ जाओ, अगर किसी एग्जाम में मान लो कि दस क्वेश्चन घरानों पर से आने वाले हैं, ठीक है, घराने या किसी कलाकारों के ऊपर से, तो दस में से लगभग आठ क्वेश्चन तो ऐसे मान के चलो डेफिनेटली कि उन्हीं दो सौ क्वेश्चन में से आने हैं, ठीक है। तो एक दो क्वेश्चन ऊपर नीचे हो भी सकता है, मैं ये नहीं कहूँगा सटीक कि हाँ मैंने जो दे दिया उसी में से आएगा, तो थोड़ा एक दो क्वेश्चन का फिर फिर हो भी सकता है। तो बाकी वो जो स्टूडेंटों ने पढ़ाई की है उनको पता भी होगा इस बात का। तो अब इस क्वेश्चन के ऊपर आते हैं वापस है, एस एन रतनजनकर का संबंध किस घराने से है? तो ये हमारा क्या आ जाएगा, आगरा घराना। कौन सा सारंगदेव द्वारा दिए गमक का प्रकार नहीं है? सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो सारंगदेव ने कितनी प्रकार की गमकों का वर्णन किया अपने ग्रंथ के अंदर। तो ये जो ग्रंथ इन्होंने अपने जो वर्णन किया है इसका गमक का, तो कितनी प्रकार की बताई इन्होंने, दस। दस में से कौन कौन सी है, अगर किसी को पता हो तो अच्छी बात है, वरना आप इसको एक बार पॉज करके आप मन मन में एक बार रिवाइज कर सकते हैं दस कौन कौन सी है। और जिनको पता भी होगा तो उनका आंसर आ भी गया होगा, तो एक बार देख लेते हैं। तो हमारा है त्रिप, स्फुरित, कंपित, लीन, और जिनको नहीं पता है तो आप नोट डाउन भी करते चले साथ साथ, आंदोलित, वली, त्रिभिन्न, कुरुल, आहत, अगला है उल्लासित।
उसके बाद है प्लावित, उल्लासित, आहत, उल्लासित, प्लावित, कुंभित, मुद्रित, नामित और मिश्रित। ठीक है, ये दस गमक जो है इसमें कर्नाटक संगीत में बताई है, अपने हिंदुस्तानी में दस नहीं, कितनी बताई है, सॉरी पंद्रह। ठीक है, तो दस मैं कर्नाटक वाली बोल गया, इसको आप कर्नाटक वाली को देख करके थोड़ा सा ये कंफ्यूजन हो गया था, कोई नहीं। तो सारंगदेव ने कितनी बताई है, पंद्रह, तो पंद्रह के नाम ये हो गए। तो अब इसमें देखते हैं कि कौन सा ऐसी गमक है जो सारंगदेव ने बताई है वो नहीं है इन ऑप्शन में से। हमारी त्रिप भी है, त्रिप ये पहले नंबर पे आ गई, वली भी है, वली हमारा कहाँ पे है, ये आ गया। ठीक है, कुरुल भी है, कुरुल हमारा कहाँ पे है, ये आ गया। ठीक है, अब बच गया कौन, विदारी। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। किस राग का वादी गंधार है और संवादी निषाद है तथा तीव्र मध्यम का उसमें प्रयोग होता है। अब सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन में अगर जैसे होता है ना कि थोड़ा सा हाँ मेरे को थोड़ा सा क्वेश्चन आता भी है नहीं भी आता, तो ऐसे ऐसे केस में ना थोड़ा कच्चा पक्के वाली अगर सीन होता है तो उसमें थोड़ा कॉमन सेंस अगर लगाए ना तो इसका आंसर आप वैसे भी निकाल सकते हैं। एग्जाम्पल अगर हम देखते हैं कि यहाँ पे वादी समाधि में अगर आप फंस गए तो पहले ये चीज देख लो कि तीव्र मध्यम का प्रयोग किसमें होता है। अब भैरव तीव्र मध्यम का प्रयोग होगा नहीं होगा, क्योंकि इसमें कौन से स्वर लगते हैं, रेधा कोमल। ठीक है, तो ये हमारा ऑप्शन कट गया। उसके बाद हम बात करते हैं आ, क्या नाम है इसकी, भैरव, तो हमारा ऑप्शन हट गया। उसके बाद देशकार की अगर हम देखते हैं तो ये किस ठाट में आ जाता हमारा, बिलावल ठाट में। क्लियर, तो ये इसमें क्या रहेगा, शुद्ध रहेंगे, तो जिस वजह से ये भी हमारा ऑप्शन कट गया। मुल्तानी की बात कर लेते हैं तो ये किस ठाट में है, तोड़ी में, और इसमें कौन से स्वर लगते हैं, रेगा धकोमल, अभी पीछे भी बताया था, और मध्यम इसमें तीव्र लगता है, तो ये भी हमारा ऑप्शन कट गया। अब कौन सा बच गया आपका, यमन। ठीक है, अगर आपको वादी समाधि नहीं भी पता था ना तो भी आप तीव्र मध्यम के सहारा लेकर के आपने इसका आंसर निकाल लिया। क्लियर। और जरूरी नहीं है कि आपको हर क्वेश्चन इसी तरह से आप निकाल पाए। हो सकता है कि इसमें यमन जो है कल्याण से है तो कल्याण के सारे राग इसमें रख देता, तब आप कंफ्यूजन हो जाता है ना उसमें। तो थोड़ा सा आपको ना अच्छी तैयारी अगर रखेंगे तो आराम से इन क्वेश्चन को देखते ही आप आराम से इनको इजीली टिक कर ले कर सकते हो। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, द्रुत गति में बाज तथा चिकारी के प्रयोग को क्या कहेंगे। मैं एक बार अपनी वीडियो देख लेता हूँ, चल भी रही है या फिर हाँ ठीक है चल रही है।
द्रुत गति में बाज तथा चिकारी के प्रयोग, तो ये जो क्वेश्चन है ये हमारा किससे आ गया है, सितार को लेकर के, ठीक है। जो स्टूडेंट सितार बजाते हैं या जिनको सितार के बारे में नॉलेज है उनको पता होगा, सितार का जो पहला तार होता है जिस पर सितार का वादन किया जाता है, उस पहले तार को हम क्या बोलते हैं, बाज का तार, ठीक है। और जो पीछे के जो दो तार होते हैं उनको हम कौन सा क्या नाम बोलते हैं उसको, चिकारी। तो बाज और चिकारी का जब प्रयोग होता है तो किस चीज़ का प्रयोग होता है, आ, वो क्या चीज़ होगा, वो द्रुत गति में होना चाहिए। तो अगर मैं बाज को एक नंबर देता हूँ और चिकारी को मैं दो, तीन और चार देता हूँ तो ये इस तरह से चीज़ बन जाएगी, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक है, दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन। तो ये क्या है, इतनी स्पीड से जब सितार में जब चलेगा तो उसको हम क्या कहेंगे, झाला कहेंगे। अगला क्वेश्चन, विष्णु दिगंबर पलुस्कर के कार्य है। कार्य का मतलब यहाँ पे इन्होंने पुस्तकों के नाम दे दिए हैं। अच्छा, इनमें ये बतानी है कि कौन कौन सी इनकी पुस्तकें हैं विष्णु दिगंबर की। तो विष्णु दिगंबर पलुस्कर की संगीत बाल प्रकाश है एक तो, तो हिंदू म्यूजिक नहीं है इनकी, संगीतांजलि भी नहीं है, ये ओमकारनाथ ठाकुर की है, ठीक है, और ये भी नहीं है। और भजनामृत लहरी ये है, और क्रमिक पुस्तक, पुस्तक मालिका ये किसकी है, ये है हमारी भातखंडे जी की। तो ये दिगंबर पुरस्कार की नहीं है, तो ये भी हमारा ऑप्शन हट गया। तो आंसर हमारा ए और डी बच गया। तो ए और डी किस में हमारा, तीन में, ठीक है। तो इसका आंसर क्या जाएगा, तीन। क्लियर है। तो इसको क्या है कि इन, इनकी काफ़ी ऐसी किताबें हैं जो हमने पढ़ भी नहीं रखी है। तो कुछ किताबें अभी मैं मेरे दिमाग में और ये मैं लिखवा देता हूँ, आप लोग भी नोट कर लें, ये एग्जामों में आती भी है अक्सर। एक तो इनकी संगीत बाल प्रकाश हो गई, और इनकी है बालबोध, राग प्रवेश और भक्त प्रेम लहरी, ठीक है, टप्पा गायन, ये इनकी पुस्तकों के नाम है ना। भजनामृत लहरी, तो ये कितनी किताबें हो गई, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, छः किताबें हो गई। और भी इनकी है लगभग चार पांच किताबें और भी है, अभी मेरे को ध्यान नहीं आ रही है, तो इनको आप नोट डाउन कर ले। बाकी जो क्लासेस जिन्होंने ज्वाइन कर रखी है उन बच्चों के पास तो ये प्रॉपर नोट्स होंगे और उनको पता भी होगा कि इन विष्णु दिगंबर पलुस्कर के द्वारा लिखी गई कौन कौन सी किताबें हैं, ठीक है। अगले पे हम चलते हैं क्वेश्चन पे।
निम्नलिखित तालों में ताली की बढ़ती संख्या के अनुसार सही क्रम से चुनिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं कहरवा जो हमारी कितनी मात्रा की होगी, आठ मात्रा। चार ताल हमारी कितनी मात्रा की होगी, बारह मात्रा। रूपक हमारी होगी कितनी मात्रा की, सात मात्रा। और तीव्रा रूपक पास तो ये तीनों ताल हमारी कितनी मात्रा की हो जाती है, सात मात्रा। तो अब इनमें क्या देखना है, ताली की संख्या देखनी है। तो सबसे पहले कहरवा जो है दो दो मात्रा के कितने विभाग हो गए, दो दो चार पाँच छः सात आठ, यानी चार विभाग। और चार ताल में इसमें कितने हो जाएंगे, दो दो के, दो दो चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। और इसमें कितना हो जाएगा, तीन दो दो के विभाग रहेंगे, तीन दो दो। और तीव्रा में भी तीन दो दो। ये इनके विभाग हमने लिख लिए। तो विभाग के बाद हम इसमें देखते हैं आ, क्या नाम है, ताली। तो कहरवा में कितने पे ताली आएगी, इसमें पहली मात्रा पर, तीसरी पर और सातवीं पर ताली आ जाएगी। और चार ताल के अंदर आएगी तीसरी मात्रा पर और सातवीं मात्रा पर। रूपक की अगर हम बात करते हैं तो किसमें आएगी, चौथी मात्रा पर, तीन और एक, हाँ चौथी मात्रा पर और छठी मात्रा पर। ये हम ताली की बात कर रहे हैं ना कि खाली की, है ना, तो इसको थोड़ा ध्यान रखना आप। और तीव्रा की बात करें तो इसमें भी चौथी मात्रा पर और छठी मात्रा पर आ जाएगी। अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि निम्नलिखित तालों में ताली की बढ़ती संख्या। अब ताली की इसमें कितनी ताली आ गई, तीन, इसमें कितनी है दो, इसमें कितनी है दो, इसमें भी कितनी है दो। ये बड़ा कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन डाल दिया इन्होंने। आई थिंक मेरे को लग रहा है क्वेश्चन सही नहीं डाला। देखते हैं ऑप्शन में क्या लिखा है। तो बढ़ती हुई संख्या के अनुसार तो ये ऐसे होना था कि इसमें एक ताली है, इसमें दो ताली आ गई मान लो, इसमें तीन आ गई, इसमें चार ताली आ गई, तब तो ये इसका सीक्वेंस बन जाता। लेकिन अब ये इसमें सीक्वेंस तो बनेगा नहीं इस हिसाब से। तो लास्ट की तीन ताले जो हैं इनमें कितनी हैं, दो दो तालियां हैं। तो अभी किसको आगे रखे किसको पीछे रखे, अब ये कंफर्म नहीं हो पा रहा। तो ये यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है इस क्वेश्चन में। एक बार मैं देखता हूँ एनटीए वालों ने इसका आंसर क्या माना है। इसका आंसर मेरे ख्याल से इन्होंने थर्टी एट क्वेश्चन का माना है चार। ये चार किस तरह हिसाब से माना इन्होंने, पहले तो ए है, चलो ए तो हमने मान लिया, नहीं एक सेकेंड, तालों की बढ़ती हुई संख्या, ठीक है, तो यानी बढ़ती हुई संख्या मतलब कि यहाँ पे पहले कम होगी, फिर और ज़्यादा, फिर और ज़्यादा, फिर और ज़्यादा, ऐसे करके लिखना है। तो ए सबसे पहले आएगा, तो ए में तो पहले से तीन तालियां हैं, तो ये आप पहले नंबर पे कैसे रख दोगे। उसके बाद सी है, सी मतलब कि ये हो गया आपका रूपक। ना ना ना, ये क्वेश्चन गलत है।
जिन स्टूडेंटों ने ये एग्जाम दिया है और अगर ये क्वेश्चन देखा भी होगा तो मेरे ख्याल से मुझे तो ये क्वेश्चन गलत लगा है और शायद हो सकता है इसका आंसर जो है सही होकर के फाइनल जिन जिन का गलत हुआ था तो फाइनल आंसर की जब आएगी तो इसमें इसका आंसर जो करेक्ट होकर के सभी को इसके मार्क्स मिल जाएंगे। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। सदारंग आदारंग किस दरबार में संगीतज्ञ थे? सदारंग आदारंग जो है वो किस दरबार में थे? मोहम्मद शाह रंगीले के समय में। क्यों? क्योंकि ये क्या थे? ख्याल गाते थे, ठीक है, और मोहम्मद शाह रंगीले भी ख्याल गाते थे। क्लियर है। अकबर के समय के दरबार में कौन थे? तानसेन थे। और अलाउद्दीन खिलजी का तो सर बात ही छोड़ो। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। चालीस, निम्नलिखित ग्रंथों का काल क्रमानुसार सही क्रम में चुनिए। अब यहाँ पे मान लो कि आप लोगों को थोड़ा ये कंफ्यूजन हो गया कि इसको हम कैसे करें, तो थोड़ा सा एक ये चीज़ तो पता होगी कि सबसे जो प्राचीन ग्रंथ अगर संगीत की अगर हम बात करें, आ, देखो वेदों की बात अलग है, नहीं चार वेद जो हमारे थे, उसके बाद अगर हम बात करें तो पांचवा वेद हम किसको मानते हैं? नाट्यशास्त्र, जो हमारे संगीत की अगर सबसे पहला जो ग्रंथ माना जाता है सामवेद के बाद, है ना, तो वो हमारा नाट्यशास्त्र है। तो यानी इन श्रेणी में अगर हम देखते तो सबसे पहला हमारा कौन सा आएगा? नाट्यशास्त्र, जो हमारा निम्नलिखित ग्रंथों का काल क्रमानुसार सही क्रम चुने। तो काल का क्रम, ठीक है, तो काल क्रम में सबसे पहले ए हमारे सबसे पहले आ जाएगा। तो ए अगर पहले आएगा तो ए हमारा, हाँ, इसमें पहले नंबर पे दे रखा है, इसमें नहीं है तो ये भी नहीं होगा, इसमें नहीं है तो ये भी नहीं होगा, इसमें नहीं है तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए सीधा आंसर देखो यहीं से मिल गया आप लोगों को, तो इसका आंसर क्या आएगा? एक आएगा। तो अब मैं वैसे आपको नॉलेज के लिए बता भी देता हूँ कि नाट्यशास्त्र जो है इसका टाइम पीरियड लगभग 200 से 400 ईसा पूर्व का टाइम रहा है। और संगीत परिजात की बात करें तो ये लगभग ये मान के चलो कि 1650 के आसपास का टाइम रहा इसका, यानी इसको हम कह सकते हैं 17वीं शताब्दी। और बृहदेशी की बात करें तो ये छठी शताब्दी के आसपास का टाइम पीरियड रहा है। और स्वर मेलकनादिधि की बात करें तो ये 1550 के आसपास टाइम इसका रहा है, यानी इसको 16वीं शताब्दी हम कह सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पहले नंबर पे कौन सा आ गया? ए, जो सबसे प्राचीन था। उसके बाद हमारा आ गया कौन सा? छठी शताब्दी का बृहदेशी, तो ये हमारा सी पे है। उसके बाद हमारा अब बच गया कौन सा? संगीत परिजात सत्रहवीं शताब्दी है और स्वर मिलकनादिधि सोलहवीं। तो पहले कौन सा आएगा हमारा इसमें? सोलहवीं शताब्दी वाला, यानी डी, और फिर लास्ट में सत्रहवीं शताब्दी का बी, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन किस में रखा है? ए के अंदर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शाहिद परवेज किस घराने के प्रतिनिधित्व है? तो शाहिद परवेज जी सभी को पता होगा, इटावा घराने से हैं, जो सितार बजाते हैं। अगला क्वेश्चन, तालों की मात्रा।
तालों की मात्रा संख्या के घटते हुए क्रम को चुनिए। अच्छा, तालों की मात्रा संख्या की यहाँ पे बात की है कि तालों की मात्रा संख्या के घटते हुए क्रम को यहाँ पे हमें बताना है। तो सबसे पहले हम बात करें धमार जो है कितनी मात्रा की होती है, चौदह मात्रा। तिलवाड़ा तीन तिलवाड़ा, जैसे टप्पा, पंजाबी, अद्धा ठुमरी, सवाई बड़ी, ये सब कितनी मात्रा की है, सोलह मात्रा की होगी। दादरा हमारी छः मात्रा की, झपताल हमारी दस मात्रा की, और रूपक तीव्रा पास तो अभी बात हुई थी सात मात्रा की। तो घटते हुए क्रम में लिखना है। तो घटते हुए क्रम का लिखने का मतलब क्या हुआ कि सबसे पहले कौन सी ताल आएगी, बड़ी वाली ताल पहले आएगी। तो इनमें सबसे बड़ी कौन सी है, पहले सोलह मात्रा की, नहीं सोलह नहीं लिखना, हमें क्या लिखना है, बी लिखना है यहाँ पे। उसके बाद सोलह का काम खत्म हुआ, फिर हमारी कौन सी बच गई, चौदह मात्रा वाली, ए आ गया। उसके बाद उसके बाद हमारा बच गया कौन सा, दस मात्रा वाली, यानी डी बच, डी आ गया। और अब छः और सात में से कौन सा बड़ा है, सात, तो पहले सात नंबर पे रूपक ताल का क्या है, ई है, और लास्ट में सी है। तो B A D E C, B A D E C, हाँ ये आ गया, ये पहले ऑप्शन है हमारा मिल गया इसमें। और सिंपल सा था कि अगर आप लोगों को जैसे कि ये पता होता कि जैसे ताले जिस पता है तालों के बारे में, तो मेरे ख्याल से दादरा सबसे छोटी ताल है, इसे छोटी ताल जो छह मात्रा की, इसे छोटी ताल मेरे ख्याल से किसी ने नहीं पढ़ी होगी, है ना। तो इसमें अगर एक और कॉमन सेंस अगर हम लगा करके चले कि इसको हम किस तरह से सोल्व कर सकते हैं। मान लो आप लोगों को धमार के बारे में नहीं पता कि भाई कितनी ताल होती है, ना तिलवाड़ा के बारे में पता, ठीक है ना, मान लो आपको रूपक के बारे में या झपताल के बारे में पता, आपको सिर्फ एक ताल के बारे में पता है, वो भी दादरा, ठीक, क्यों? क्योंकि ये सबसे छह मात्रा की होती है, तीन तीन मात्रा के भाग होते हैं, सबसे छोटी और बेसिक ताल है ये। अगर इसके बारे में पता है तो इसका मतलब क्या हुआ कि घटते हुए क्रम में हमें लिखना था, तो सबसे घटते हुए क्रम में फिर सबसे छोटी ताल हमारी दादरा आ गई। दादरा का सीक्वेंस क्या है, सी है। तो ऑप्शन में हम देखते हैं सी कहाँ कहाँ पे लिखा है। अब देखो ऑप्शन की अगर हम बात करें तो सी सबसे लास्ट में एक ही ऑप्शन में आ रहा है, बाकी किसी में भी नहीं आ रहा, ठीक है। तो इस तरह से भी आप इसको कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित संगीतकारों का कालक्रमानुसार सही क्रम चुनिए। अच्छा, तो इसमें ये हमारे इटावा घराने के संगीतकारों का नाम दे दिया है, तो आप इस चीज को नोट भी कर ले। इमदाद खां, इनके पुत्र कौन थे? इनायत खां, इमदाद खां, इनायत खां। और विलायत खां के पुत्र कौन थे? सुजात खां।
जो आज भी हैं। तो इमदाद खां, यहाँ पे इन्होंने इमदाद खां को क्या नाम दे दिया, साहबदाद खां। ये चीज़ तो खैर मैंने भी नहीं पढ़ी है, काफ़ी मैं स्टडी कर चुका हूँ इन चीज़ों को लेकर के, तो हो सकता है कि मेरे से ये चीज़ छूट गई हो। तो साहब दाद का नाम इमदाद खां शायद हो सकता है या फिर और कोई हो, तो मेरे ख्याल से मैं इसके लिए कुछ कंफर्म नहीं कह सकता। बाकी देखते हैं। इनायत खां हमारे कितने नंबर पे है, सी, तीसरे नंबर पे सी आ गए, ठीक है। इनायत खां का कोड क्या है, सी। उसके बाद विलायत खां का है ए, उसके बाद सुजात खां का कौन सा है, बी। तो सी ए बी का सीक्वेंस कौन से ऑप्शन में आ रहा है, सी ए बी। तो सी ए बी का इसमें आ रहा है, सी ना इसमें सीक्वेंस नहीं बन रहा, इसमें भी नहीं बन रहा, तो सी इसमें भी नहीं बन रहा, तो हमारा आंसर क्या आएगा, फर्स्ट आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से इसमें इन्होंने इमदाद खां को साहबदाद खां नाम दिया है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। 44, राग रागनी वर्गीकरण में भरत तथा हनुमत मत जो है, ये दो मत हमारे, इनके बारे में पूछा है कि कितने राग रागनियों का इसमें उल्लेख किया गया है। तो इसमें कितना राग रागनियों का उल्लेख किया है, आप जैसे मैं क्वेश्चन करवाते चल रहा हूँ ना, तो आप लोग ऐसे किया करो कि इसको जैसे मैं क्वेश्चन पे आया, मैंने क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया, उसके बाद अगर आपको लगता है कि नहीं ये क्वेश्चन मैं सोल्व कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, तो इस वीडियो को वहाँ पे पॉज करके और आप आंसर देखें इनमें से कौन सा आपको लग रहा है। उसके बाद वीडियो को आगे प्ले करके देखें कि आपका आंसर सही निकलता है कि नहीं निकलता, फिर आप उस चीज़ को देखें, ठीक है। तो इसका आंसर क्या रहेगा हमारा, तो भरत और हनुमत मत में कितनी बताई है, छः और तीस रागनी, छह राग और तीस रागनी। अगर थोड़ा बहुत भी अगर आपने राग रागनी वर्गीकरण के बारे में पढ़ा है तो ये जरूर आपने पढ़ा होगा कि राग तो सब में छह थे, ठीक है। तो राग इसमें छह है, इसमें भी छह है, इसमें पांच दे रखे हैं, तो ये ऑप्शन वैसे ही हट गया हमारा। अगर मान लो आप लोगों को ना पता हो तो कि मैं बात बता रहा हूँ, क्लियर। अब आपको ये ऑप्शन हमारा हटने के बाद फिर आपको पता है कि या तो छः छत्तीस हो सकते हैं या छः तीस हो सकते हैं, ठीक है। इतना तो सबने पढ़ा ही होगा, बेसिक हम बी ए से ये चीज़ें पढ़ के आते हैं। तो अब यहाँ पे छह तो हमारे बेसिक राग हो गए, रागनियों में हम आकर के कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें तीस थे या छत्तीस थे। तो देखते हैं, चलो छत्तीस तीस छत्तीस पैंतीस, पैंतीस तो हमारे होते भी नहीं है, तो ये भी हमारा ऑप्शन क्या हो गया, हट गया। अब आपके सामने दो ऑप्शन बच गए। अब अगर आपको इनमें से भी नहीं पता तो फिर आप तुक्का भी लगा सकते हैं। देखो फिर आपकी किस्मत है, आपका सही निकले या नहीं निकले, है ना। लेकिन आप ये है कि आप फिफ्टी फिफ्टी आप आंसर के पास पहुंच चुके हैं, तो इस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान भी रखें। इसमें हमारा क्या आ जाएगा, मैं लिखवा भी देता हूँ। शिव मत और हमारा कृष्ण मत जो था, ठीक है, इनके अंदर कितना बताया था, छह राग और छत्तीस रागनियां। और भरत और हनुमत मत में कितना बताया है, छह और तीस रागनी, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा क्या आएगा, सेकंड।
मैं एक बार चेक कर लेता हूँ वीडियो को। ओके, अगला राग है राग भैरवी का प्रदर्शन करते समय जो निम्नलिखित स्वरावली है अगर वो ली जाए तो किस राग का तिरोभाव होगा? तिरोभाव मतलब कि राग भैरवी से कौन सा राग है जिसके अंदर ये राग ये भैरवी के स्वर लगाते लगाते उस राग में प्रवेश कर जाएगा। क्लियर। तो राग भैरवी की अगर हम बात करें तो भैरवी से भैरव में तो जाएगा नहीं, ठीक है, थर्ड एकदम चेंज हो गया। भीमपलासी काफी से है, इसमें भी नहीं जाएगा। खमाज भी एकदम अलग हो गया। तो भैरवी का ही ठाट से कौन सा राग आ जाता हमारा? मालकोस। क्लियर। तो ये मेरा आंसर इसका क्या आएगा? मालकोस। क्यों? क्योंकि वादी समाधि जो है दोनों का क्या रहेगा? सेम रहेगा, भैरवी का और इसका मालकोस का, दोनों का वादी समाधि समान है, मध्यम और षडज, ये दोनों का वादी समाधि सेम रहेगा। लेकिन इसमें एक्चुअली होता क्या है कि जो लगने वाले स्वर है भैरवी के अंदर वो कौन से स्वर लगते हैं? रेगा धानी कोमल, ये सभी को पता होगा, रेगा धानी कोमल। लेकिन इस स्वरावली को अगर देख के एक चीज और आप लोगों को ध्यान में आ रही होगी, इसमें पंचम का जो है प्रयोग नहीं किया गया। और मालकोस में कौन सा इसमें स्वर का प्रयोग होता है? गाधानी कोमल, गंधा, इसमें तीनों स्वर कोमल लगते हैं। तो इसमें आप जब भैरवी की अगर हम बात करते हैं तो भैरवी में ऋषभ कोमल भी लगता है, लेकिन इस स्वरावली में कहीं पे भी कोमल ऋषभ नहीं दिखाई दे रहा हमें ना। जैसे कि जिनको राग के बारे में नॉलेज है तो वो तो इसको पढ़ते ही आराम से बता देगा कि किस राग का इसमें तिरोभाव हो रहा है, है ना। और जिसको थोड़ी सी डिटेल याद है राग के बारे में, भैरवी के राग की डिटेल पता है, अगर मालकोस के बारे में पता है, भैरव भीमपलासी खमाज के बारे में पता है, तो आप इसको इस तरह से भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ऋषभ इसमें कहीं पे भी दिखाई नहीं दे रहा। दूसरी बात करें इसमें गंधार दैवत निषाद इसमें लग रहे हैं मालकोस में, तो गंधार दैवत निषाद इसमें सभी में स्वरावली में इसका प्रयोग किया जा रहा है। इसी के साथ में अगर हम बात देखते हैं मालकोस में और क्या चीज आ जाती है, तो मालकोस में जो वर्जित स्वर है यानी इसकी इसमें ऋषभ और पंचम जो है संपूर्णतः वर्जित रहता है, इसलिए इस जाति इसकी जाति क्या हो जाती है? ओडव ओडव, ठीक है, संपूर्णतः ओडव रहती है किसकी? मालकोस की। तो ऋषभ और पंचम भी इसमें कहीं पे भी दिखाई नहीं दे रहे, तो इसलिए इसे भी आप कॉमन सेंस लगा सकते हैं। तो इसका आंसर हमारा क्या जाएगा? मालकोस। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अमींड कर्ण कृंतन खाली ताली। चलो इसमें सिंपल सा आप मेरे ख्याल से सभी लोग इस क्वेश्चन को कर लेंगे। आ, खाली ताली को किसमें मैच कराएंगे हम? सबसे सिंपल मैं ले रहा हूँ खाली, खाली ताली जो सभी को पता होगा, तो ये किसमें आएगा? हमारा सेकंड के अंदर मैच हो जाएगा। डी का सेकंड किसमें आ रहा है? अब यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने क्या किया है, डी का सेकंड इसमें भी है और इसमें भी है, इन दोनों में नहीं है, तो हमारा एक ये ऑप्शन कट गया, ये कट गया। क्लियर। तो हम हमारे या तो पहला आंसर होएगा या फिर तीसरा। चलो इसको और देख लेते हैं।
अब मींड की बात करते हैं तो मींड किस तरह से होता है, ये इसमें मैच होगा, ये मींड का निशान है, ठीक है। और कर्ण हमारा किस कौन सा आ जाएगा, ये आ जाएगा। कृंतन हमारा आ, ये आ जाएगा और खाली तालीस में आएगा। यानी मीड का ए का किस में मैच हुआ है हमारा, थर्ड के अंदर। तो ए का थर्ड हमारा इसमें तो है नहीं, ये भी कट गया, तो बच गया हमारा आंसर फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लोचन ने वर्णन किया है, लोचन ने किस चीज का वर्णन किया है भाई? सबसे पहले तो आप लोगों को पता होना चाहिए लोचन के द्वारा लिखा हुआ ग्रंथ कौन सा है, उसका नाम क्या है, क्या नाम है, राग तरंगिणी। राग तरंगिणी ग्रंथ में इन्होंने पूछा है कि किस किस चीज का वर्णन किया है। राग स्वर संग्रह भी है इनका। तो सबसे पहले हम बात करते हैं राग रागनी पद्धति के बारे में इन्होंने अपने इस ग्रंथ में वर्णन किया है। जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको इस बारे में पता भी होगा, पूरा अच्छे से खोल करके इस ग्रंथ के बारे में एक एक चीज मैंने बताई हुई है, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें राग ध्यान पद्धति, ये इस ग्रंथ में नहीं बताई गई है। उसके बाद हम देखते हैं रागांग पद्धति, ये भी इसमें नहीं बताई गई है। मेल राग पद्धति ये बिल्कुल इसमें बताई गई है। तो इसलिए हमारा इसका आंसर क्या आएगा, ए और डी। तो ए और डी हमारा पहले ऑप्शन में मैच हो जाएगा। क्लियर। तो और भी हम आप लोगों को नॉलेज के लिए मैं बता दूं, आप नोट डाउन कर सकते हैं। राग तरंगिणी ग्रंथ में इन्होंने और क्या क्या बताया है। अगर मेल की बात करें तो टोटल कितने मेल बताए इन्होंने, बारह मेल बताए हैं, ठीक है। इन बारह मेलों से कितने रागों की उत्पत्ति बताई है, सेवेंटी फाइव राग, ठीक है। बारह मेल से पिचहत्तर राग उत्पन्न होते हैं, इन्होंने अपने ग्रंथ में ये बात कही है। और आज के टाइम जब हम जैसे कि कोमल जो स्वर है, ठीक है, और हमारे तीव्र स्वर हो गया, जैसे मध्यम तीव्र है, ये जो संज्ञाएं जो आज के टाइम हम पढ़ते हैं, ये कोमल स्वर है या तीव्र स्वर है, ये जो सब संज्ञा किस ग्रंथ में दी गई थी, किन्होंने बताई थी सबसे पहले राग तरंगिणी में, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आ सकता है, तो इसको ध्यान रखना, नोट करना। और इन्होंने कितने सात शुद्ध स्वर बताए हैं अपने इस ग्रंथ में और नौ विकृत स्वर बताए हैं। ये चीज भी आप इसमें ध्यान से नोट करते रहना, है ना। क्योंकि मैं ये मेरा मतलब कि उद्देश्य ये नहीं है कि सिर्फ मैंने क्वेश्चन पढ़ा और उसका आंसर टिक लगा के मैं आगे निकल लिया, मतलब कि हर ऑप्शन के बारे में डिटेल से पढ़ाते हुए चलना, हर एक चीज आप लोगों को समझाना, ताकि आप लोगों को अच्छे से इन चीज़ों के बारे में नॉलेज मिले और इस क्वेश्चन से आपको चार क्वेश्चन और सीखने को मिले ना। तो इस तरह से आप पढ़ाई किया करो। जैसे मैं ये सोल्व करता हूँ क्वेश्चन से, ये ऑप्शन आप लोगों के सामने, ऐसे आप भी अगर कोई पेपर सोल्व कर रहे हैं तो आपका जो है उद्देश्य सिर्फ आपका क्वेश्चन और उसके आने वाले जो आंसर है ऑप्शन में उस तक आप सीमित ना रखिए अपने आप को। बाकी के तीन ऑप्शन है उसको भी आप देखते हुए चले कि ये इनके आंसर क्यों नहीं हो सकते, ठीक है। तो इस चीज़ को जब आप करेंगे तो आप अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे और आपका जो है डेफिनेटली आपका जो है रिजल्ट अच्छा आएगा जब भी आप कोई भी एग्जाम देंगे, क्लियर। और और भी काफ़ी इन्होंने चीज़ें बताई है राग तरंगिणी इस ग्रंथ में, लेकिन अब इतना समय नहीं है कि मैं डिटेल में इसमें चाहूँगा ना। बाकी इस चीज़ के लिए अगर आप चाहते हैं कि अच्छी तैयारी करना है तो आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इस क्लास के मैं ख़त्म होने के बाद मैं डिस्क्रिप्शन में अपने डिटेल्स वगैरह मैं आपको फिल कर दूंगा, जिसमें आपका Telegram ग्रुप भी है, उसमें ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें लेटेस्ट आपको updates वगैरह मिलती रहती है ना, वहाँ पे आप हर चीज़ का जो है अपडेट आपको मिलेगी और वहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी मिलेगा, जहाँ से आप क्लिक करके आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं क्लासेस के लिए। और रजिस्ट्रेशन करने के बाद हमारी टीम जल्दी आपसे भी संपर्क कर लेती है कि आप किस चीज़ के लिए तैयारी करना चाहते हैं, क्लियर। और बाकी ऐसा नहीं कि आप रजिस्ट्रेशन से आप डरिए ना कि आप लोग कभी ये सोच रहे हो नहीं रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको परेशान किया या मैसेज वगैरह ऐसी कुछ दिक्कतें आएंगी, ऐसा कुछ नहीं है। हमारी टीम सिर्फ आपसे इतना ही पूछती है कि आप क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं या नहीं चाहते, अगर चाहते हैं तो किस कोर्स को आप ज्वाइन करना चाहते हैं, है ना, किस चीज़ की आप तैयारी करना चाहते हैं। अगर आपकी कुछ क्वेरीज हो तो भी आप पूछ सकते हैं, क्लियर। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। विलायत हुसैन खां किस घराने के प्रतिनिधित्व थे? अब इसमें शॉर्ट ट्रिक आपको बताऊं, ये जो हुसैन शब्द लगा हुआ है ना, ये अगर किसी के पीछे लग जाए ना तो आप मोस्ट ऑफ प्रोबेबिलिटी 90% केस की अगर मैं बात करूं तो ये वहां पे लगेगा। तो ये हुसैन जो है किस घराने के हैं? सभी आगरा घराने के। इस चीज को ध्यान रखना। और ऐसा नहीं कि आप इस चीज को <laughs> गांठ बांध के रख लो कि आगे आने वाले कोई एग्जाम में अगर आपको लग रहा है कि हुसैन आ रहा है और आपने आगरा ही टिक कर दिया, तो ऐसा भी नहीं है। तो लगभग मोस्ट प्रोबेबिलिटी मैं ये बता रहा हूँ, ज़्यादातर जो संभावनाएं हैं वो आगरा घराने में ही हुसैन के जो है नाम मिलते हैं, लेकिन पूरा नहीं कह रहा मैं, 90% कह रहा हूँ। तो थोड़ा सा इन चीज़ों को, जैसे कि आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन मैं सोल्व नहीं कर पा रहा या नहीं कर पा रही, तो अब इसमें से करूँ क्या? जब आप ये भी ट्रिक एक बार आजमा के देख सकते हैं, अगर हुसैन लगा तो आप आगरा पे टिक कर रहे हैं, अगर किस्मत हुई तो 90% चांस आपका सही हो जाए और 10% नहीं भी हो सकता। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। सूची वन को सूची दो से मिलाइए, तो इसमें हम देखते हैं सबसे पहले पटदीप की अगर हम बात करें तो पटदीप हमारा किस थाट से है? काफी से, ठीक है। शुद्ध सारंग किस ठाट से है हमारा? कल्याण से। और देश हमारा किस ठाट से है? खमाज से। सारे ठाट उन्होंने घुमा दिए। और बिहाग हमारा बिलावल, अरे वाह भाई।
सारे मतलब कि मिलते जुलते राग उन्होंने उठाए हैं सभी ठाटों में से, जो लगभग आपस में बहुत कॉमन है। अब पटदीप की अगर हम बात करते हैं तो इसमें गंधार हमारा कोमल लगता है, क्लियर है। और इसमें वर्जित स्वर कौन से हैं? ऋषभ और धैवत। ऐसे अगर हम इसकी बात करें शुद्ध सारंग की, तो इसमें जो लगने वाले स्वर है वो कौन से लगेंगे? दोनों मध्यम का इसमें प्रयोग होता है। और वर्जित स्वर की अगर हम बात करें तो इसमें आरोह में गंधार और धैवत वर्जित है और अवरोह में गंधार वर्जित है। चलो ठीक है। अब देश की अगर हम बात करें तो देश में दोनों निषाद का प्रयोग किया जाता है, कोमल निषाद भी और शुद्ध निषाद भी। और वर्जित की अगर इसमें हम बात करें तो इसके आरोह में गंधार और धैवत वर्जित रहता है इस राग में भी। और लास्ट में अगर हम बात करते हैं बिहाग की, तो बिहाग में भी दोनों माध्यम का प्रयोग किया जाता है और वर्जित भी इसके आरोह में कौन से वर्जित है? ऋषभ और धैवत वर्जित है। जब आपको इतनी डिटेल्स पता है तो अब आप क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहले हम देखते हैं पटदीप जो राग है उसमें गंधार कोमल रहेगा। तो पहले ऑप्शन में अगर हम बात करें तो इसमें गंधार कोमल कहीं नहीं दिखाई दे रहा, इसमें गंधार कोमल दिख रहा है। सी ऑप्शन में भी गंधार कोमल नहीं है और ना ही इसमें डी में भी गंधार कोमल है। तो यानी आपको जब इतनी डिटेल पता तो आप सटीक क्या लगा सकते हैं, बी का किस में मैच हुआ है, फर्स्ट में। ऑप्शन में देखते हैं चल के, बी का फर्स्ट किस में है, इसमें नहीं है, इसमें है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है। तो ये हमारे तीन ऑप्शन हट गए, तो बच गया क्या हमारा ये। तो सिंपल सी आप ऐसे भी इनको निकाल सकते हो, ठीक है। अगला हम देखते हैं शुद्ध सारंग की बात करें तो शुद्ध सारंग में क्या है, दोनों मध्यम का प्रयोग होता है इसमें। तो तीव्र मध्यम इसमें है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है। तो हमारा डी किस में आ गया, सेकंड, डी का सेकंड ये रहा देखो। तो ऐसे आप इन क्वेश्चनों को आराम से सोल्व करते हैं, कर सकते हैं जब आपको डिटेल्स भी याद है तो, है ना। और ऐसे जैसे कि आप अगर नेट की तैयारी करेंगे तो उस टाइम पे लगभग आपको सौ के आसपास ऐसे राग आपको तैयार करने पड़ेंगे, तो पॉसिबल नहीं है कि हर राग की डिटेल्स आप याद रख पाओ ना, तो दिमाग से निकल जाती है वो चीज़ें। तो ऐसे केस में आप क्या है कि इनको थोड़ा सा एक टेक्निक से भी याद कर सकते हैं, है ना। बाकी कोशिश करें इनको, अगर नहीं होती है तो आप लोग जो है बाकी क्लास अगर जिन्होंने ज्वाइन कर रखी है उनको मैंने कुछ ट्रिक्स भी बताई हुई है, उस ट्रिक के माध्यम से आप लगभग सौ से आसपास आप इजीली इन रागों को तैयार कर सकते हैं। अगला अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो नीचे दो कथन दिए हैं, असर्शन और रीजन वाला क्वेश्चन यहाँ पे दे दिया है। तो अभी कथन ए क्या कह रहा है यहाँ पे, संधि प्रकाश रागों का प्रदर्शन। संधि प्रकाश का मतलब क्या हो गया कि सुबह का जो टाइम होता है जब सूरज निकल रहा होता है, ठीक है, यानी दिन और रात जो टाइम मिलता है उसको हम क्या कहते हैं, संधि प्रकाश। इस चीज का ध्यान रखना। तो ये दिन में कितने बार होता है, दो बार, ठीक है, एक तो सुबह के समय और एक शाम के समय। सुबह जब सूरज निकल रहा होता है तो सुबह जब रात और दिन मिलते हैं तब सुबह होती है, और शाम को जब सूरज छिपता है है ना, तो दिन ढलता है, तो उस टाइम पे क्या होता है कि दिन और रात उस टाइम पे भी मिलते हैं। तो दिन में दो बार होता है संधि प्रकाश। तो ये बात कर रहा है कि यहाँ पे संधि प्रकाश जो राग है उनका प्रदर्शन 4 से 7 बजे के अंदर अंदर, यानी सुबह और शाम में होता है। बिल्कुल ये बात ठीक है, क्लियर। उसके बाद अगला कह रहा है कि सभी राग 4 से 7 बजे के भीतर सुबह और शाम गाए बजाए जा सकते हैं। नहीं नहीं नहीं, सभी राग तो 4 से 7 बजे तक नहीं कर सकते ना, तो 4 से 7 बजे का जो टाइम पीरियड के राग है सिर्फ हम उसी को कर पाएंगे, सभी तो नहीं कर सकते, इसलिए बात हमारी गलत हो गई। तो क्या आएगा हमारा, अभी कथन ए तो सही है और आर गलत है, तो हमारा ए सही है और आर सही नहीं है, तो हमारा आंसर क्या जाएगा इसका, थर्ड। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। सूची 1 को 2 से मिलाइए, तो इसमें देखते हैं सबसे पहले सिंपल से ले लो, हमीर क्या है, राग है, ठीक है। तो ये डी का थर्ड ऑप्शन देख लो, कहीं डी का थर्ड दिख रहा है तो डी का थर्ड इसमें है, तो हमारा आंसर क्या आएगा, सीधा आप टिक लगाओ। बाकी इसके अलावा भी अगर आप लोगों को जैसे कुछ और भी पता है तो वो भी आप देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम बात करें उत्तर मंदराई क्या है, ये मूर्छना है, ठीक है। रंजनी क्या है हमारी, तीव्रा कुंती मंदा छंदवती दयावती रंजनी, ठीक है, ये हमारी क्या होगी, श्रुतियां होगी। और लास्ट में ये गीति हो गई, शुद्धा भिन्ना गोड़ी बेसरा साधारणी, ये गीति के 5 प्रकार हमने बताए हुए हैं। तो इसलिए हमारे ये पूरा मैच करवा के भी देखेंगे तो हमारा किस में आएगा, थर्ड में। अगला क्वेश्चन देखते हैं 52, स्वर मेल कलानिधि में मेल प्रकरण में मेलों की संख्या क्या है। तो सबसे पहले चलो ये चीज़ आप कमेंट करके बताइए कि स्वर मेल कलानिधि जो ग्रंथ था ये किस ग्रंथकार ने लिखा है, ठीक है। इसका जवाब आप नीचे कमेंट में दीजिए। बाकी मैं देखता हूँ कि कितना लोग जो स्टूडेंट है इसका आंसर दे पाते हैं। आगे बढ़ते हैं हम। तो ये ग्रंथ जो था इसमें कितने प्रकार के जो मेल है उनकी संख्या बताइए। तो मैं बता देना चाहता हूँ, ये चीज़ भी मैंने अच्छे से करवाई हुई क्लासेस में। तो ये एक तो सबसे पहले चीज़ ध्यान रखना कि जो स्वर मेल कलानिधि जो ग्रंथ है ना, ये कर्नाटक संगीत का महत्वपूर्ण ग्रंथ है और इसमें टोटल कितने अध्याय हैं, 5 अध्याय है।
और साथ में इन्होंने कितने मेल बताए हैं, मेल या ठाट की कहें तो 20, ठीक है। इसका आंसर क्या आएगा? सेकंड। और इन 20 मेलों से कितने रागों की उत्पत्ति बताई है? 63 राग, ठीक है। और साथ में इस ग्रंथ का जो हिंदी में अनुवाद किया है वो किसने किया है, ठीक है। तो इसके आप कमेंट करके बता सकते हैं। मैं एक मिनट के लिए लाइन होल्ड पर हूँ। यहाँ चलिए, ठीक है, ओके। इसका जवाब आप कमेंट में दे सकते हैं, इसका हिंदी अनुवाद किसने किया है। और ये जो है अनुवाद जिसने किया है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट और एक उस ग्रंथकार का नाम है और एग्जाम में इसके बारे में बहुत बार आ चुका है, ठीक है। और अगर नहीं आता तो आप लोग पूछिए कमेंट करके, फिर मैं इसका जवाब देता हूँ। तब तक अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। साधारण कृत्य कृति किसका प्रकार था? तो ये जो है किसका प्रकार था? मूर्छना का। तब हम मूर्छना की अगर हम बात करते हैं तो मूर्छना जो है भरत और मतंग मुनि ने जो बताई थी, तो उन्होंने कितने प्रकार की मूर्छनाएं बताई थी? टोटल 4 प्रकार की। इस 4 प्रकार की मूर्छनाओं में जो एक मूर्छना थी हमारी, जिसका नाम क्या था? साधारणी। मैं चारों के एक बार बता देता हूं आपको। पहली थी पूर्णा, दूसरी है साडवा, तीसरी है ओडवा और चौथी हमारी कौन सी थी? साधारणी, ठीक है। तो इसी के बारे में इस क्वेश्चन में बात की गई है कि साधारण कृत किसका प्रकार था, ये किसका प्रकार था? मूर्छना का था। इसका आंसर हमारा क्या आएगा? 4 आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तारता किसका तत्व है? तारता, तीव्रता किसका हो सकता है हमारा? सिंपल सा क्वेश्चन है, एकदम सिंपल। किसका हमारा? नाद का। तारता, तीव्रता, गुण, तीन इसके प्रकार थे ना, तो इसी के प्रकार तारता के बारे में यहाँ पे बात की गई है। अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। किस कलाकार ने सितार में मुख्य 6 तारों का प्रचलन शुरू किया? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। तो इसमें हमारा जो है आंसर क्या आएगा, पहले तो आप ये देख लीजिए, विलायत खान साहब। अब मैं बता देता हूँ आप लोगों को, रविशंकर जी जो सितार बजाते थे वो कितने तार वाला सितार बजाते थे? 7 तार का, ठीक है। इसको आप नोट कर ले, एग्जाम में ये चीजें पूछी जाती है। मुश्ताक अली खान साहब तार के बारे में तो इस वर्णन नहीं है, मतलब कि मोस्टली ये छः सात सात तारों का सितार बजाते थे, लेकिन इनकी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात वो क्या थी कि ये 17 पर्दे का सितार बजाते थे। ठीक है, 17 पर्दों वाला सितार बजाते थे। ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है, बहुत बार, और लगभग मोस्टली एग्जामों में ये क्वेश्चन रिपीट भी होता है, इसको ध्यान रखें आप। और विलायत खान साहब की अभी क्वेश्चन में आया गया कितने तार, 6 तार का ये सितार प्रयोग करते थे। और निखिल बनर्जी की अगर हम बात करें तो ये 8 तार वाला सितार का प्रयोग करते थे। इसको आप लोग नोट करते रहे। तो आप लोगों को अगर अच्छा लग रहा है क्लास लेकर के तो आप क्लास को थोड़ा लाइक थोड़ा लाइक करके कमेंट भी कर दीजिए कि आप जिसके साथ मैं थोड़ा सा मैं भी थोड़ा मोटिवेशन प्राप्त हुआ आप लोगों से, और ताकि आगे चल के मैं अच्छी अच्छी क्लासेस आप लोगों के लिए लेकर के आता रहूँ। तो जब आपको इतना सब कुछ पता चल रहा है, इतनी सब चीज़ें सीखने को मिल रही है, तो एक तो लाइक तो बनता है। बाकी देखो, मेरा मैं पहले भी आप लोगों को एक बात कही थी, मेरा मोटिव ये नहीं है कि मैंने सिर्फ क्वेश्चन पढ़ा कि किस कलाकार ने छह तारों का प्रचलन शुरू किया और मैंने विलायत खां पे टिक लगाया और मैं आगे निकल गया। आपको हर ऑप्शन के बारे में पढ़ाते हुए चल रहा हूँ, ठीक है। तो आप भी थोड़ा सा एक एक मेरे को सांस मिले, मोटिवेशन मिले, तो आप थोड़ा लाइक कर सकते हैं इसके। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो वो भी सब्सक्राइब कर ले। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा 56, यहाँ पे बात चल रही है कि ध्रुवा गान की चर्चा किस ग्रंथ में की गई है। तो ध्रुवा ध्रुवा गान की चर्चा, ठीक है, तो ध्रुवा गान की चर्चा हमारी सबसे पहले किस ग्रंथ में की गई है। तो यहाँ पे एक छोटी सी चीज मैं ऐड करवा देना चाहता हूँ आप लोगों को। आज के समय में जो हमारा संगीत चलता है वो हम क्या गाते हैं आज के समय शास्त्रीय संगीत में, तो उसका नाम क्या है, ख्याल। ठीक है, इससे कुछ समय पूर्व पहले चलेंगे तो हम क्या गाते थे, ध्रुपद। ध्रुपद से और थोड़ा पहले चलेंगे तो हम क्या गाते थे, प्रबंध। ठीक है, प्रबंध से और थोड़ा पहले चलेंगे तो हम क्या गाते थे, जाति गान। ठीक है, जाति या ध्रुवा गान। ठीक है, तो ये जो समय पीरियड था जब हम ध्रुवा गान गाते थे तो वो कौन सा टाइम पीरियड था, नाट्य शास्त्र का। इस चीज को ध्यान रखे, ये भी आपको एक एक्स्ट्रा मैंने यहाँ पे बताई है, एग्जाम में ये चीजें भी आती है, आगे भी हो सकता है इसमें भी कहीं पूछा गया हो। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अलंकार जो यहाँ पे दे रखा है फिफ्टी सेवन में अलंकार है यहाँ पे गा सा रे गा सा रे मा गा, एक पीस तो ये हो गया मा रे गा पा मा। अब तीसरा यहाँ पे बताना है। अगर थोड़े <laughs> रीजनिंग वाले क्वेश्चन अगर आप लोगों को आते हैं, जिन बच्चों को रीजनिंग करने में मजा आता है थोड़ा सा, तो इसमें आराम से इसको निकाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं खोल करके लिख लिखता हूँ तो कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। गा सा रे मा गा, एक टुकड़ा तो ये हो गया। अगला यहाँ पे बात की है मा रे गा पा मा। ठीक है, तो हर क्वेश्चन को आप जरूरी नहीं है कि म्यूजिक से ही कर सकते हैं, थोड़ा इंटरेस्ट लेकर के पड़ेगा ना, तो जैसे अभी मैं सोल्व करके बताऊंगा ऐसे भी आप इनको कर सकते हैं, थोड़ा लॉजिक रीजनिंग वाली चीजें भी लगा करके। तो अब यहाँ पे गंधार के बाद क्या आया? मध्यम, और मध्यम के बाद हमारा क्या आएगा? पंचम। षडज के बाद हमारा ऋषभ, ऋषभ से अगला क्या आएगा? गंधार, ऋषभ से अगला गंधार, गंधार से अगला हमारा स्वर कौन सा होता है? मध्यम, मध्यम से अगला पंचम, और पंचम से अगला कौन सा आएगा? धैवत। सेम इसी में क्या हो जाएगा, कौन सा जाएगा? गंधार से मध्यम, मध्यम से पंचम। तो ये क्या बन गया हमारा? पा गा मा धा पा, पा गा मा धा पा। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या आ गया? पहला। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है इसमें, इसको मैच करवाना है। सबसे पहले हम देखते हैं इसमें क्या चीज ऐसी है जो आपको सबसे अच्छी आती है। जैसे मैं देखता हूँ उद्ग्रह, मेलापक, ध्रुव, आभोग, ये चार प्रकार ये किसके थे? प्रबंध के। तो ए का चार में मैच हो गया, तो ए का चार किसमें पहले में दे रखा है, आंसर आ गया यहाँ पे। क्लियर। अगर आपको यहाँ पे सप्तक की बात करें तो ये मंद्र, मध्य, सप्त, तार तीन प्रकार के होते हैं। तो इस तरह से भी आप इसका डी का तीन, तो डी का तीन भी इसी में दे रखा है। तो इस तरह से आप इन क्वेश्चन को कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राग में मुल्तानी के समान स्वरों की प्रकृति का प्रयोग होता है? किस राग में मुल्तानी के समान, ठीक है, मुल्तानी मतलब किस थाट से आता है ये राग? तोड़ी से। और दोनों में क्या होगा? समान स्वर लगेंगे, तो इसलिए हमारा आंसर क्या आ जाएगा इसमें? तोड़ी। आसावरी एक ठाट अलग हो गया तो ये हमारा आंसर होगा नहीं। कामोद ये भी नहीं होगा। राम के लिए भैरव से ये भी नहीं होगा। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सारिका युक्त वीणा का आविष्कार सर्वप्रथम किसने किया था? तो सारिका युक्त यानी सारिका युक्त मतलब होता है कि जैसे आप आज के समय में सितार देखते हैं तो सितार में जो पर्दे लगे होते हैं उन पर्दों को हम क्या बोलते हैं? सारिकाएं। ठीक है ना। सारिका युक्त जो वीणा था इसका आविष्कार सबसे पहले किस ग्रंथकार ने किया था? तो सबसे पहले किस ग्रंथकार ने किया था? मतंग ने। ध्यान रखना इस चीज का। अगला क्वेश्चन है हमारा 61, जब श्रुतियों को सही क्रम में सुस्थापित किया जाता है, श्रुतियों को एक सही क्रम, ठीक है, यानी एकदम सीक्वेंस में जब हम उसको लगा देंगे, यानी एक से लेकर के और 22 तक की श्रुतियां, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम क्या कहेंगे? अलंकार तो कहेंगे नहीं। क्यों? अलंकार तो अलग अलग तरीके से हो सकता है, जैसे कि सारे गा रे गामा गामा पा, तो क्या है, आगे जा रहा है पीछे आ रहा है, आगे जा रहा है पीछे जा रहा है, तो ये सुस्थापित व्यवस्था नहीं है इसमें। ठीक है, जाति की बात करें तो जाति भी नहीं होगी, और राग की बात करें राग भी जैसे कि आगे जा रहा है पीछे आ रहा है तो ये भी नहीं होगा। तो ग्राम हमारा होता है जैसे षडज ग्राम मध्यम ग्राम ना, तो एक ग्राम जैसे षडज ग्राम की बात करें तो वो एक सीक्वेंस में होता है, यानी सुस्थापित होता है, इसलिए इसका आंसर क्या आएगा? ग्राम। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम 62, शास्त्रीय संगीत की सांगीतिक विधाओं के ऐतिहासिक विकास का सही क्रम चुनिए। अरे ये अभी करवाया था वही चीज आ गई ना। सबसे पहले हमारा क्या था? ख्याल। ख्याल हमारा पहले नंबर पे है तो सी आ गया हमारा। ख्याल से पहले हम क्या गाते थे? ध्रुपद, ये हमारा दूसरे नंबर पे आ गया ध्रुपद, डी। उसके बाद आ, उसके बाद हम क्या गाते थे? प्रबंध, ठीक है, ये तीसरे नंबर पे आ जाएगा तो ये हमारा बी। और उसके बाद ध्रुवागान, ये हमारा चौथे नंबर पे आ जाएगा ए, ठीक है। तो C D B A, C D B A, C D B A, इसमें तो मैच नहीं हो रहा, ठीक है। तो ऐसे अगर मैच नहीं हो रहा है तो आप ऐसे मैच करवा के देख लीजिए, सी डी बी ए हो गया मैच, सी डी नहीं हुआ, ये भी नहीं हुआ, ये भी नहीं हुआ, ठीक है। इसलिए हमारा आंसर क्या आ गया? फर्स्ट आ गया। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। प्रणव भारती के लेखक कौन है? प्रणव भारती के लेखक हमारे कौन है? ओमकारनाथ ठाकुर। इनका उपनाम क्या था ओमकारनाथ ठाकुर का? प्रणव। ये चीज भी आप नोट कर लीजिए। प्रणव, प्रणव, प्रणव इसका इनका क्या था? उपनाम था। कौन सा ताल के दस प्राणों में सम्मिलित नहीं है? ठीक है, तो ताल के दस प्राण कितने होते हैं हमारे? दस। उनके नाम अगर आप लोगों को पता है तो अच्छी बात है, या इसको पोज करके आप देख सकते हैं आ, क्या आंसर इसका आना चाहिए। तो काल मार्ग क्रिया अंग रे जाति कला लय यति प्रस्तार, ये हमारे दस अंग हो गए। तो काल मार्ग ये होता है, काल मार्ग क्रिया, क्रिया अंग ग्रह, ग्रह आ गया, काल मार्ग क्रिया अंग ग्रह जाति कला लय यति और प्रस्तार। अब कौन सा बच गया हमारा? ये बच गया, ठीक है। तो ये नहीं में आएगा, यानी ताल के दस प्राणों में ये नहीं आता तिनक। अगर जिसको नहीं पता है तो मैं वापस से बोल रहा हूं, आप लोग नोट भी कर सकते हैं। पहला है हमारा काल, दूसरा मार्ग, तीसरा क्रिया, चौथा अंग, फिर अगला है ग्रह, फिर जाति, फिर कला, फिर लय, अगला है यति, फिर है प्रस्तार। अगला क्वेश्चन है पांच बटे चार लयकारी क्या कहलाती है? तो एक तीन बटे दो था, पांच बटे चार था, सात बटे चार था। तो ये है हमारी आड़, क्वाड और ये बियाड। तो हमारे पांच बटे चार क्या हो जाएगी? क्वाड। इसकी क्लास मैंने एक घंटे का लेक्चर लिया हुआ है और उसको वो क्लास ओपन भी है और आप उसको देख सकते हैं जब भी आपका फ्री समय हो आपके पास, तो बहुत कुछ उसमें सीखने को मिलेगा। तो वो क्लास का जो है मैं इसमें डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूंगा। तो लयकारी के ऊपर बहुत अच्छी क्लास मैंने बनाई है और काफ़ी अच्छे उसमें व्यूज भी आए हैं और काफ़ी लोगों ने उसको प्रोत्साहन भी किया है उस क्लास को लेकर के। तो आप भी उसमें देखिए, आपको एक्चुअली में अच्छा सीखने को मिलेगा। अगर आपको लगता है तो आप ज़रूर उसमें बताइए मैसेज करके, और आगे अगर और भी आपको कुछ चाहिए ऐसा कुछ पढ़ने के लिए तो आप ज़रूर आप टच में रहें, बताते रहें, है ना। इसके बाद हम अगला क्वेश्चन देखते हैं।
तानसेन द्वारा निर्मित राग है। देखो तानसेन जो है ये मियाँ जो शब्द आ जाता है ना, ये इन्हीं के बनाए हुए हैं। मियाँ की तोड़ी है, दरबारी कानड़ा है, मियाँ मल्हार है, ठीक है, सूर मल्हार नहीं होगा, तो बी सी बी सी डी, तो बी सी डी पहले में आ गया हमारा आंसर क्या आएगा 66 का 1। उसके बाद अगला है हमारा 67, तानपुरे के तार किस में मिलाए जाते हैं? तानपुरे के तार किस में मिलाए जाते हैं? तो इसमें देखो चार तार होते हैं, 1 2 3 और 4। ये किस कंडीशन में मैं बता रहा हूं कि जब आप तानपुरे को लेकर के बैठते हैं, जिस तरफ आपका मुख होता है, चेहरा होता है, उसी तरफ उसके तार होते हैं। तो हम जैसे इसको बजाते हैं तो पहला जो तार है हमारा पा ता ता और ये मंदा सप्तक का सा, ठीक है। तो ये हमारा किस में मैच हो गया, सेकंड ऑप्शन में। इसको ध्यान रखना आप लोग। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित कलाकारों का कनिष्ठ से वरिष्ठ, कनिष्ठ का, का मतलब होता है छोटा, ठीक है, वरिष्ठ का मतलब होता है बड़ा, नहीं छोटे से बड़े की तरफ इसको क्रमानुसार लगाना है। सबसे पहले हम बात कर ले देबू चौधरी जी, तो ये हमारे सबसे पहले नंबर पे आएंगे डी, ठीक है। तो ऑप्शन में देख लेते हैं डी पहले नंबर पे किस में है, इसी में आ रहा है। आंसर हमारा सीधा सीधा क्या हो जाएगा, डी, ठीक है। तो प्रतीक चौधरी जी हैं, मेरे गुरुजी भी हैं, उनके जो फादर साहब हैं उनका नाम है देबू चौधरी, और इनके जो गुरुजी थे देबू चौधरी जी के वो कौन थे, मुश्ताक अली खान साहब। और मुश्ताक अली अली खान साहब है, इनके गुरु का नाम क्या था, आशिक अली खान साहब, और इनके गुरु का नाम क्या था, बरकतुल्ला खान। अगला क्वेश्चन है हमारा, तानसेन किसके ध्रुपदिया थे? तानसेन जो है सबसे पहले जो हमारी ध्रुपद के बारे में पढ़ते हैं तो चार वाणियां वहां पे पढ़ी होंगी, उसमें जो पहली पहली जो वाणी हमने पढ़ी है जिसका नाम है गोबर वाणी, ठीक है। तो यानी इसको हम क्या कह सकते हैं, गोहरवाणी। तो इसको दूसरा नाम भी क्या है, गोबर हारवाणी के नाम से भी जानते हैं। तो ये तानसेन इसी वाणी के ध्रुपद कलाकार थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रबंध के प्रकार हैं। अब प्रबंध के प्रकार देखते हैं। ये क्वेश्चन मैं आपको चलो नहीं पता होगा लिखवा देता हूं। प्रबंध के कितने प्रकार होते हैं, तीन, ठीक है। पहला प्रकार कौन सा है इसमें, सूड। दूसरा हमारा प्रकार कौन सा है, अलीक्रम। और तीसरा प्रकार हमारा कौन सा आ जाएगा, विपीकरण।
क्लियर। तो प्रबंध के तीन प्रकार आ गए। अब इनके बारे में बहुत बड़ी बड़ी डिटेल्स हैं, उसमें तो पूरा टाइम लग जाएगा ये सब चीजें करवाने में, तो आप मोटा मोटा समझ ले कि इसके तीन प्रकार हैं। तो सूड हमारा पहला हो गया, और अलीक्रम और विप्रकीर्ण, ये हमारा सेकंड हो गया। ठीक है, तो ये हमारे बी और सी दो ही चूज करने था, और बी, अच्छा बी और सी, तो इसमें आंसर हमारा क्या आ जाएगा, थर्ड। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। राग देश में किन स्वरों को वर्जित करके राग वृंदावनी सारंग का सप्तक मिलेगा? राग देश, देखो देश और वृंदावनी सारंग, ये जो दोनों राग है इनमें वादी समाधि है ना दोनों के, वो सेम रहेंगे, ऋषभ और पंचम, दोनों में लगने वाले स्वर भी सेम रहेंगे, दोनों निषाद का प्रयोग दोनों में होगा, वर्जित भी दोनों में सेम रहेगा, दोनों के आरोह में गंधार और धैवत भी सेम है। लेकिन अब यहाँ पे वर्जित इनके आरोह में, अब वर्जित आरोह में गंधार, ये दोनों रागों की डिटेल में बता रहा हूँ, है ना, दोनों में समानता क्या है, दोनों के जो है वादी समाधि और दोनों में लगने वाले स्वर, ये सब चीजें समान रहेंगी। लेकिन इसमें रहता क्या है, नहीं नहीं आ, मेरे ख्याल से देश के अंदर जो है आ, शायद आरोह में गंधार और धैवत वर्जित है, लेकिन वृंदावनी सारंग में वर्जित जो है संपूर्णतः गंधार और धैवत वर्जित रहता है। ठीक है, तो इसमें गंधार और धैवत जो है वो संपूर्ण वर्जित हो जाता है, और देश के अंदर सिर्फ आरोह में वर्जित रहता है, बाकी सब चीजें सेम रहेंगी। इतना होने के बाद अगर अब हम देखते हैं कि इसमें क्या चीज ऐसी करें कि जिससे कि ये राग जो है इसे देश से वृंदावनी सारंग हो जाए। तो राग देश के अगर हम स्वरों की बात करें तो किन स्वरों को वर्जित करके राग वृंदावनी सारंग को हम बना सकते हैं। तो इसमें अगर हम बात करें इसके आरोह में गंधारो दैवत अगर हम वर्जित करते हैं तो क्या बन गया, सा रे मा पा नी और सा, ये स्वर हमें किसके मिले, देश के मिले। अब इसमें वापिस जब जाएंगे तो इसमें क्या है, गंधार और धैवत का भी प्रयोग होगा इसमें देश राग के अंदर, लेकिन वृंदावनी सारंग में नहीं होता। तो हम क्या करें, तो वापिस जब हम लौटेंगे तो उसमें अवरोह में गंधार और धैवत को हम क्या कर देंगे, वर्जित कर देंगे। तो वर्जित करने से हमारा जो ये देश राग है किसमें बदल जाएगा, वृंदावनी सारंग में बदल जाएगा। क्लियर है। तो इसमें हमारा आंसर क्या होना चाहिए इस हिसाब से कि अवरोह में धा और गा को वर्जित करने से, इसलिए हमारा आंसर क्या आएगा इसका, सेकंड।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, रागों में विकृत स्वरों के प्रयोग की बढ़ती संख्या के अनुसार सही क्रम चुनिए। अच्छा, रामकली फिर से आ गई राग, जैसे इसके बारे में हमारी स्टार्टिंग में चर्चा हुई थी। तो रामकली में क्या था, भैरव राग से आता है, इसमें ऋषभ कोमल है, दोनों माध्यम लगते हैं शायद, उसके बाद धैवत कोमल है और फिर इसमें दोनों निषाद भी लगते हैं। ये स्वर जो है राम इसमें हो गया। जयजयंती की भी चर्चा हुई थी, इसमें क्या था, दोनों गंधार और दोनों निषाद का इसमें प्रयोग होता है। उसके बाद वृंदावनी सारंग की अगर हम बात करते हैं तो वृंदावनी सारंग की भी चर्चा हुई थी, इसमें क्या होता है कि दोनों निषाद का प्रयोग किया जाता है। पूरे धनाश्री की अगर हम बात करें तो ये पूर्वी ठाट में जाता है। पूर्वी ठाट में क्या होता है, रेधा कोमल और मध्यम तीव्र लगता है। तो अब इसमें देखते हैं कितने विकृत स्वर लगे। इसमें एक, दो, तीन, चार, चार विकृत स्वर इसमें लग गए। अगला इसमें कितने विकृत स्वर लगे, इसमें एक, दो, इसमें दो विकृत स्वर लगे। अगला इसमें एक विकृत स्वर लगा और इसमें तीन विकृत स्वर लगे। अब क्या है क्वेश्चन क्या कह रहा है कि रागों में विकृत स्वरों के प्रयोग की बढ़ती संख्या के अनुसार। अब बढ़ती संख्या में सबसे पहले घटता हुआ कौन है, ये है, तो इसका नंबर सीक्वेंस क्या है, सी, इसका क्या है बी, फिर इसका डी और लास्ट में पहले नंबर वाले का ए। तो C B D A, C B D A, हाँ ठीक है। तो इसका आंसर हमारे क्या आएगा, फर्स्ट। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। पहला कथन बोल रहा है यहाँ पे कि एक ताल तथा चौताल विलंबित ख्याल तथा ध्रुपद के साथ बजाई जाती है। बिल्कुल सही बात है। अब सेकंड क्या कह रहा है यहाँ पे कि एक ताल तथा चौताल की मात्राएं भिन्न हैं। अच्छा ठीक है, इसलिए ये शास्त्रीय संगीत की किसी भी विधा के साथ गाई बजाई जा सकती है। नहीं, ऐसे कैसे है? अब यहाँ पे स्टार्टिंग में इसने ये बात गलत बोल दी। एक ताल जो है वो और चार ताल कितने की है हमारी, बारह मात्रा, ठीक है। तो इसलिए क्या है कि इसलिए सब शास्त्रीय संगीत की किसी भी विधा के साथ नहीं, नहीं यहाँ पे जब बात हो गई कि एक ताल और चार ताल जो है ये सिर्फ विलंबित ख्याल के साथ प्रयोग होगी या तो ध्रुपद के साथ। अब यहाँ पे बोल रहा है कि या तो ये ये जो ताल है किसी भी विधा के साथ प्रयोग की जा सकती है, तो या तो ये सही हो सकता है या ये सही हो सकता है। तो आप सभी को पता है कि एक ताल जो है ख्याल विलंबित ख्याल के साथ चलती है और चौताल जो है ये भी चलती है और साथ में ध्रुपद के साथ भी इनका प्रयोग किया जाता है। तो ये पहला हमारा कथन सही हो जाएगा, दूसरा गलत हो जाएगा। इसलिए हमारा आंसर क्या आएगा, कथन एक सही और दो गलत। अगला सेवेंटी फोर क्वेश्चन, रागों के समय सिद्धांत के अनुसार सुबह से शाम तक के रागों का सही क्रम चुनिए। तो देखते हैं इसमें।
शुद्ध सारंग की अगर हम बात करते हैं तो ये किस समय का राग है? दोपहर। अलैया बिलावल की अगर हम बात करें तो ये दिन का प्रथम पहर। मालकोस की बात करें, पीछे भी चर्चा हुई थी, तो ये आ, कौन सा है? रात का तीसरा पहर। और मुल्तानी की अगर हम बात करें तो ये दिन का तीसरा पहर, ये रात का तीसरा पहर और ये दिन का तीसरा पहर। अब इसको हम लगाते हैं सीक्वेंस में, तो सबसे पहले किस हिसाब से लगाना है ये देख लो ना, सुबह से शाम तक के रागों में। तो सुबह से अगर हम स्टार्ट करते हैं टाइम पीरियड को, तो सबसे पहले कौन सा आता है हमारा? दोपहर, तो ए नंबर पे ये है। उसके बाद दिन, नहीं नहीं सॉरी ये गलती कर दी, पहले कौन सा आएगा हमारा? दिन का पहला पैर आएगा बी नंबर पे ना, ये पहले आएगा, फिर दो पैर आता है ए आ जाएगा, उसके बाद फिर दिन का तीसरा पैर आता है डी आ जाएगा, और लास्ट में हमारा मालकोस जो है ये लास्ट में आ जाएगा सी नंबर पे, तो बी ए डी सी। तो हमारा क्या है? B A D C, clear. अगला क्वेश्चन देखते हैं, अलादिया खां किस घराने के संस्थापक थे? तो अलादिया खां हमारे किस घराने के थे? जयपुर घराने के। ध्रुपद के प्रदर्शन में किन चीजों का प्रयोग होता है? अब ध्रुपद के प्रदर्शन में किन चीजों का प्रयोग होता है? सबसे पहले देखो लयकारी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें जैसे ध्रुपद गाते हैं तो उसमें दुगुन है, चौगुन है, आठ गुण है, बारह गुण है, तो लयकारी तो उसमें चलेगी चलेगी। अब यहाँ पे नहीं होता प्रयोग किसका? तान का नहीं होता, ये ख्याल में प्रयोग होता है। तान का प्रकार है बोलतान, इसका भी प्रयोग इसमें नहीं होगा, ठीक है। बहलावा भी ख्याल का ही एक प्रकार होता है, ख्याल को ही बहलावा बोलते हैं एक तरीके से, यानी बहलावा का प्रयोग किसमें किया जाता है? ख्याल में। तो ये भी ख्याल की चीज आ गई। तो बच गया क्या हमारे पास? उपज। तो ए और डी, ए और डी हमारे किसमें? सेकंड ऑप्शन में। तो ये हमारे इसका आंसर क्या आएगा? सेकंड, उपज और लयकारी का प्रयोग ध्रुपद में किया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कौन सा स्वर अर्धदर्शक स्वर कहलाता है? ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है। कौन सा आएगा हमारा? मध्यम, ठीक है, क्योंकि मध्यम जो है ये हमारे गाने के टाइम पीरियड जो होता है ना रागों के, सुबह का है, दिन का पहला है, रात का तीसरा है, जो भी है वो इस टाइम पीरियड को डिसाइड करता है, ठीक है। तो इधर के जो स्वर है और इधर के जो स्वर हो गए, जैसे सारे गा, ठीक है, पदानी, इस स्वर के जो है ये उसको डिसाइड करते हैं मध्यम। तो ये इसलिए इसको हम क्या कहते हैं? अर्धदर्शक स्वर कहते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट स्वर होता है। सतहत्तर के बाद अगला है अठहत्तर क्वेश्चन, सेवेंटी एट। सेवेंटी एट में यहाँ पे बात चल रही है कि वाद्य संगीत में राग प्रदर्शन का सही क्रम चुनिए। जैसे तार वाली चीज यहाँ पे डाल दी है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, आप गायन हो चाहे वादन हो, पहले नंबर पे हम क्या करते हैं, आलाप करते हैं, ठीक है। जब राग को हम गाते हैं तो सबसे पहले आलाप किया जाता है। अगर इतना भी आपको पता है तो आप देख सकते हैं बी यहाँ पे दो ऑप्शन में आ रहा है, तो ये हमारा हट गया, ये हट गया। अब बी के बाद में दोनों तो सेम है, अब या तो ए आएगा या डी आएगा, ठीक है। तो ये देख लो, तो ए या डी। अब यहाँ पे आप लोग कंफ्यूज हो गए। अब इस चीज़ के बारे में अगर आप लोगों को पता है तो आप इजीली इनको कर देंगे, नहीं तो फिर आप इसमें जाएंगे फर्स्ट। तो क्या होगा कि मसीद खानी जो है, अगर हम गायन की भाषा में अगर बात करें तो इसको हम क्या बोलते हैं, ठीक, बड़ा ख्याल, ठीक है, या इसको विलंबित गत बोलते हैं मसीद खानी। तो पहले हमारी मसीद खानी आएगी और ये हमारी छोटा ख्याल आ जाता है, यानी द्रुत लय में गाए जाने वाली। तो इसमें पहले आएगा हमारा बी, फिर आएगा हमारा कौन सा ए, फिर हमारा डी और लास्ट में सी जाला। B A D C, B A D C हमारा कौन से आंसर ऑप्शन में है, सेकंड में आ जाएगा। अगला है सूची वन को सूची दो से मिलाइए। वायलिन, अच्छा अगर आप लोगों को पता है ठीक है ना, तो मैं बताता हूँ। वायलिन जो है विजी जोग जी हैं, वायलिन बजाते थे। सितार जो है वो बलराम पाठक जी हो गए। गिटार विश्वमोहन भट्ट जी हो गए, जयपुर से हैं। संतूर शिव कुमार शर्मा जी हो गए। क्लियर। अगर इसमें से एक भी पता है तो आप इनको आराम से देख निकाल सकते हैं। वायलिन का अगर विजी जोग ए का तीन है तो ए का तीन किस में आ रहा है, हमारा फर्स्ट में आ रहा है। तो इसलिए सिंपल सिंपल है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। अगर आप थोड़ा सा भी अगर इसमें कॉमन सेंस लगा के करेंगे तो आराम से इनको इजीली कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। विश्व दिगंबर स्वरलिपि पद्धति में तार सप्तक के स्वरों का चिन्ह का बताइए कि उसमें कैसे लिखते हैं। तो इसका आंसर क्या आएगा, तार सप्तक को वो किस तरह से लिखते हैं, हमारे जैसे तीव्र स्वर लिखते हैं ना उसी की तरह। क्लियर है। तो जैसे कि हम यहाँ पे अगर बात करते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर मंद्र सप्तक के लिए क्या करते हैं, नीचे निशान लगाते हैं, स्वर के बिंदु लगाते हैं। लेकिन वो क्या करेंगे स्वर को लिखने के लिए, जैसे हम मंद्र सप्तक के लिए हम क्या करते हैं, स्वर के नीचे बिंदु लगा दी, और वो क्या करते हैं स्वर के ऊपर बिंदु लगा देते हैं। तार सप्तक के लिए हम ऊपर बिंदु लगाते हैं मान लो, और वो क्या करते हैं तार सप्तक के लिए ऊपर खड़ी रेखा लगा देते हैं। इसलिए इसका आंसर क्या आएगा, सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं 81, राग तोड़ी का सही स्थायी चुने। स्थायी का मतलब होता है कि वह छोटे छोटे स्वर समूह जिससे राग स्पष्ट हो जाए, राग का पता चल जाए कि ये राग कौन सा है, ठीक है। तो राग के महत्वपूर्ण स्वर स्थायी कहलाते हैं। तो तोड़ी का जो अंग है सभी को पता होगा, तोड़ी का अंग क्या होता है, रेगा रेसा, ठीक है। तो ये तोड़ी का अंग है, रेगा रेसा ये भी अंग है, मागा रेसा ये अंग नहीं है, तो इसलिए ऑप्शन में ये कट गया। और रे ये रे यहाँ पे शुद्ध दे दिया, तो इसलिए ये भी हमारा ऑप्शन हट गया। अब बच गए हमारे पास दो ऑप्शन। तो इसमें रे दूसरे ऑप्शन को देखते हैं तो इसमें गंधार शुद्ध दे रखा है, जो गंधार शुद्ध आएगा नहीं, तोड़ी में कोमल आएगा, ये भी हमारा कट गया। तो बच गया कौन सा हमारा, ये सिंपल, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा, फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन कौन सा था? 82। अब फयाज खां आगरा घराने के प्रतिनिधित्व माने जाते हैं। आगरा घराने के प्रतिनिधित्व, बिल्कुल सही बात है। आप फयाज खां जो आफ्ताब मौसीकी को उनको अवार्ड मिला हुआ है, और फयाज खां जो है सफदर हुसैन खां के पुत्र थे, ये बात बिल्कुल सही है। इनके पिताजी का नाम क्या था? सफदर हुसैन। तो दोनों बात सही है, इसलिए ए इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारा 82 का बात ये भी सही है। फयाज खां आगरा घराने के प्रतिनिधित्व माने जाते हैं और ये इसके इनके पुत्र थे फयाज खां। तो ठीक है, उपरोक्त इसमें क्या है कि ए और आर दोनों सही है और इनकी दोनों की सही व्याख्या है। क्लियर? नहीं, इसमें मेरे को थोड़ा सस्पेंस है। आगरा घराने के प्रतिनिधित्व, ये इसको प्रतिनिधित्व थे इस घराने के, लेकिन इनके जो फादर साहब से बात जुड़ करके ये थोड़ी अलग हो जाती है। बात तो दोनों सही है, तो ये ना होकर के इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ए और आर दोनों सही है, लेकिन व्याख्या सही नहीं है इन दोनों की। यानी बात तो दोनों सही बोल रहे हैं, लेकिन इसका जो है रीजन ये नहीं दे रखा। यानी कहने का अर्थ ये है, इन ऐसे क्वेश्चनों का मतलब ये होता है पूछने का कि मैं इसको अपने एक तरीके से आप बोल करके बताता हूँ, आप इसको आराम से समझ जाएंगे। जैसे कि इस क्वेश्चन को मैं बोलता हूँ, फयाज खां आगरा घराने के प्रतिनिधित्व माने जाते जाते हैं। यहाँ पे एक शब्द मैं ऐड कर देता हूँ, क्योंकि फयाज खां आगरा घराने के प्रतिनिधित्व माने जाते हैं क्योंकि फयाज खां सफदर हुसैन खां के पुत्र थे। तो क्या ये बात जरूरी है कि वो उनके पुत्र थे तभी वो उनके प्रतिनिधित्व माने गए? अगर नहीं होते तो भी वो माने नहीं जाते क्या, है ना। इसलिए बात तो दोनों सही है, लेकिन रीजन इसका सही नहीं दे रखा। क्लियर? तो इसलिए आंसर हमारा क्या आ जाएगा, सेकंड आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा एटी थ्री। एटी थ्री में यहाँ पे बात चल रही है भीमपलासी तथा बागेश्वरी के संदर्भ में क्या सही नहीं है। अब देखो दोनों ही राग जो है किससे है हमारे, उससे काफी ठाट से आ जाते हैं, तो इसमें ये बात सही है। और दोनों में गंधार निषाद का प्रयोग भी है, ये बात भी सही है। ठीक है, दोनों की जाति ओडव संपूर्ण है, ये बात भी सही है। ओडव संपूर्ण कैसे? भीमपलासी के आरोह में ओडव में दो स्वर कौन से वर्जित हो गए, रे और धा। और बागेश्वरी में कौन से हो जाएंगे, ऋषभ और पंचम। ठीक है, तो ये बात भी सही है। और अवरोह दोनों का संपूर्ण है, दोनों में तीव्र मध्यम का प्रयोग होता है। ना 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 ना, ये एकदम गलत बात हो गई, क्योंकि ये उसमें क्या नाम है ये काफी काफी में तीव्र मध्यम का प्रयोग तो होता ही नहीं है। तो इसलिए हमारा क्या सही नहीं है में क्या हमारा आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर कौन सा आएगा, चार। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रबंध का दूसरा धातु था। अच्छा, प्रबंध की चार धातुएं थी, कौन कौन सी? उद्ग्राह, मेलापक, ध्रुव और आभोग। ठीक है, पहले नंबर पे उद्ग्राह, दूसरे नंबर पे मेलापक, उद्ग्राह, मेलापक, ध्रुव और आभोग, ये चार धातुएं थी। ठीक है, 84 क्वेश्चन में। तो इसमें दूसरी धातु हमारी कौन सी आ जाएगी? मेलापक। इसको सीक्वेंस वाइज याद रखना पड़ेगा और ऐसे क्वेश्चन बहुत बार आ भी चुके हैं। चौदह मात्रा की ताल को चुनिए, निम्नलिखित में से कौन सी है? तो जब ताल हमारी कितनी मात्रा की होगी? दस की है, आडा चार ताल चौदह की हो गई, रूपक तीव्र पास तो बताई थी सात मात्रा हो गई, तिलवाड़ा तीन तिलवाड़ा जटप्पा पंजाबी ये सोलह मात्रा की हो गई, तो चौदह मात्रा की हमारी कौन सी आ गई? आडा चौताल। हमीर केदार तथा गौड़ सारंग के संबंध में क्या सही है? अच्छा, क्या सही है ये पूछ रहा है। ओके, तो सभी का थाट कल्याण है, ये बात बिल्कुल सही है। सभी में शुद्ध मध्यम का प्रयोग होता है, बिल्कुल शुद्ध मध्यम के साथ तीव्र मध्यम का भी प्रयोग किया जाता है, चलो ये भी बात सही है, शुद्ध मध्यम का तो होता ही होता है। स्वरावली जो है पा सा सा रे सा सभी में ली जाती है, ठीक है, ये बात भी इसमें सही है। और उसके बाद सभी में तीव्र मध्यम का, हाँ ये अब बात यहाँ पे आ गई ना, तीव्र मध्यम का भी प्रयोग किया जाता है, ये भी बात सही है। सभी मौसमी राग है, ना ना ना, ये बात हमारी इसमें क्या है, गलत हो जाएगी, मौसमी राग नहीं है ये। तो इसमें ए बी सी डी, तो ए बी सी डी किसमें हमारा सेकंड में है, इसका आंसर क्या आएगा, सेकंड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, सारे नी सारे नी सा सा किस ये किस राग की है? तो ये देखो किस राग की है, तो ये हमारा क्या आएगा सर, ये हमारा इसका आंसर क्या आएगा, नहीं होगा, पर डी भी नहीं होगा, बी प्लस इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये आप इसकी डिटेल थोड़ा देख ले, डिटेल देख करके, क्योंकि क्लास काफ़ी लंबी हो गई है, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ कितना टाइम हो गया क्लास को चलते हुए, लगभग एक घंटा चौबीस मिनट हो चुकी है, तो मैं जल्दी से फटाफट इसको फिनिश करवाता हूँ। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, दिन दिन धागे क्रिकेट, ये किसका उदाहरण है, किसका है? एक ताल, दिन दिन धागे तिरके तू ना कत्ता, ये किस ताल का ये पार्ट दे रखा है यहाँ पे, एक ताल का। सितार के साथ जोड़ के तार को निम्नलिखित में किस स्वर में मिलाया जाता है? तो हमने बात की थी, ऊपर एक क्वेश्चन भी गया था, तो पहला जो तार है ना, तो उसको हम क्या बोलते हैं, बाज का तार बोलते हैं, ठीक है। और पीछे वाले जो चिकारी के थे, तो बाज के साथ जो जस्ट दूसरे और तीसरे नंबर पे जो तार आते हैं वो जोड़े के तार कहलाते हैं, ठीक है। तो पहला तार बाज का, फिर ये जोड़े के तार आते हैं, ठीक है, फिर ये फिर ये हम लास्ट के हमारे किसके चिकारी के तार आ जाते हैं। तो टोटल सात तार हो गए हमारे।
तो अभी इसमें बात कर रहा है कि बाज का तार जो पहला और दूसरा तीसरा जो तार है हमारा, या दूसरा तार, ये किस स्वर में मिलाया जाता है? तो सीधी सी बात है, ये मंद्र के मध्यम में और मंद्र षडज में इसको मिलाया जाता है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, मुश्ताक अली खान साहब, अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था मुश्ताक अली खान साहब के गुरु आ, कौन थे? आशिक अली। ए का तीन, चलो इतना ही देख लेते हैं फटाफट। ए का तीन किस में दे रखा है? सेकंड में, ठीक है। उसके बाद रविशंकर जी हैं, इनके गुरु कौन थे? अलाउद्दीन खान साहब। ओमकारनाथ ठाकुर के आ, क्या नाम है ये, आ, आ, ये विष्णु दिगंबर पुरस्कार, और विलायत खान साहब के इनायत खान। विलायत खान साहब अभी थोड़ी देर पहले भी करवाया था ना, इमदाद खां, इनायत खां, विलायत खां, शुजात खां ना, तो वही चीज़ है। तो घूम कर फिर करके चीज़ें वही आती है। अगला क्वेश्चन इसमें देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, नाद की कौन सी विशेषता ध्वनि की गुणवत्ता को समझने में सहायक होती है? इसमें हमारे क्या आएगा, नाद की कौन सी चीज ऐसी जिसको ध्वनि की गुणवत्ता यानी साउंड की जो क्वालिटी है उसको समझने में हेल्प करती है, कौन सी? जाति। ठीक है, नाद की जाति जो होती है वो साउंड क्वालिटी को समझने में सहायक होती है। अगला क्वेश्चन हमारा 92, संगीत रत्नाकर के टीकाकार हैं। संगीत रत्नाकर के टीकाकार कौन कौन है, फटाफट बताइए। इसमें जो पहला है हमारा सिंह भूपाल, दूसरा है हमारा कलीनाथ। सिंह भूपाल ने कौन सी टीका लिखी थी संगीत रत्नाकर की, क्या नाम था उसका? संगीत सुधाकर। ठीक है, ये थी चौदहवीं शताब्दी में, क्योंकि तेरहवीं शताब्दी में तो संगीत रत्नाकर लिखी गई थी, है ना, तो चौदहवीं शताब्दी में इसकी टीका संगीत सुधाकर लिखी थी। दूसरी कलीनाथ ने लिखी थी, कौन सी शताब्दी में? पंद्रहवीं शताब्दी में। और क्या लिखी थी उसका नाम आप कमेंट करके बताइए। तो इसका आंसर हमारा क्या जाएगा, ए और बी। देखता हूँ कितने लोग इसका आंसर दे पाते हैं। कलीनाथ ने कौन सी इसका संगीत रत्नाकर की टीका की थी, आप जल्दी से इसका आंसर कमेंट में लिखे। तब तक मैं वेट कर रहा हूँ आप लोगों के आंसर का। आंसर हमारे इसमें ए और बी आएगा, और ए और बी किसमें दे रखा है हमारा, फोर्थ में। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, फिर से वापस से सूची मिलाने के लिए यहाँ पे बात की गई है। श्री मल्ललक्ष्य संगीतम किसकी है? भातखंडे जी की। ठीक है, बी का थर्ड, बी का थर्ड एक बार हम देख लेते हैं। संगीतांजलि ओमकारनाथ ठाकुर जी की हो गई, और संगीत रत्नाकर किसकी है? सारंगदेव जी की हो गई। राग विबोध सोमनाथ जी की हो गई। ठीक है, तो इसका आंसर हमारा क्या जाएगा, थर्ड।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीव्रा कुमृति मंदा चुनौती दया रंजनी रक्तिका रौद्री क्रोधा वद्रिका पछाणी प्रति माजनी, ये किसके नाम है? श्रुति, सिंपल है। अगला देखते हैं हम 95, राग देशकार का संप्राकृतिक राग कौन सा है? राग देशकार की अगर हम बात करते हैं तो कौन सा जाएगा हमारा? भोपाली संप्राकृतिक। क्यों है? क्योंकि दोनों में जो वर्जित स्वर हैं वो समान है दोनों रागों के, और लगने वाले स्वर हैं वो भी समान है, ठीक है। लेकिन देशकार जो राग है, इस राग का वाद्य समाधि धैवत और गंधार है, और भोपाली का क्या है? गंधार और धैवत, इसका जस्ट अपोजिट हो जाता है, है ना, जिससे कि राग अलग होते हैं। अलग किस वजह से होंगे? अगर आप लोगों से कोई पूछ ले कि ये सब चीजें सेम है कि देशकार जो राग है और भोपाली जो राग है, इनमें स्वर भी सेम लग रहे हैं, वर्जित भी इसमें समान है, ना। दे, देखने में तो ऐसे लग रहे हैं कि दोनों के जो स्वर है ना आरोह अवरोह सेम है दोनों के, लेकिन आप इसमें डिफरेंस कैसे करोगे? तो डिफरेंस करने के लिए क्या है कि ये किस तरह से दोनों अलग होते हैं एक दूसरे से, वादी संवादी दोनों का अलग हो जाता है। और एक मेन मुख्य कारण एक और क्या है, इनका गायन समय। इनका देशकार जो है इसका गायन समय दिन का पहला पैर है और भोपाली का रात का पहला पैर हो जाता है, क्लियर। और दोनों के जो आरोह अवरोह हैं सारे गा पा धासा, ठीक है, ये इनके चलेंगे। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं 96, उस शासक का नाम चुनिए जिसने ध्रुपद को प्रोत्साहित किया था। ध्रुपद को प्रोत्साहित किसने किया था? देखो तो सबसे पहले हम बात करते हैं सुल्तान हुसैन सर की। ये इन्होंने किसको प्रोत्साहित किया था? ख्याल को, क्योंकि ये ख्याल के थे। मानसिंह तोमर किसके थे? ये ध्रुपद के थे। उसके बाद हम बात करते हैं वाजिद अली शाह, ये किसके थे? ठुमरी के थे। अगली हम बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी, और बाप रे बाप, ये तो किसी के नहीं थे भाई यार, हटाओ। तो इसमें आप क्या है, किसकी पूछी है? ध्रुपद की। तो ध्रुपद हमारे इसमें क्या आएगा आंसर? सेकंड, मानसिंह तोमर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 97, कौन सा नाद का लक्षण नहीं है? तार तार तीव्रता गुण, ठीक है, या तार तार तीव्रता जाति भी कह सकते हैं। तो कौन सा नहीं आया हमारा? अलंकार। तो इसका आंसर क्या आएगा? 4। एकदम सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है 98, तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं, एकदम सिंपल आप लोग कर लेंगे मेरे ख्याल से। आ, ये किसका निशान हो गया? सम का, ठीक है, और खाली का हमारा ये हो गया, ताली का हमारा ये हो गया, और विभाग का हमारा ये हो गया, क्लियर। तो इसमें मेरे ख्याल से आप आराम से इसको कर सकते हैं। तो इसमें हमारा आंसर क्या आ जाएगा? सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम 99। तो 99 में बात कर रहे हैं यहाँ पे कि ध्रुपद जो है चौताल के साथ गाया जाता है। ये बात ऊपर भी आई थी थोड़ी सी, ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि है ना ऐसे क्वेश्चनों के लिए कारण जानने के लिए तो आप क्या कर लिया करो, यहाँ पे मन मन में सोच लिया करो, क्योंकि यहाँ पे ये शब्द मैंने सोचा है कि इसका कारण क्या है, क्योंकि ध्रुपद, अब वापस देखते हैं, देखो ध्रुपद चौताल के साथ गाया जाता है क्योंकि चौताल पखावज पर बजाई जाती है और ध्रुपद की संगत सदा पखावज के साथ होती है। देखो अब मैच हुई ना दोनों चीजें।
क्लियर। तो अब इस, इसमें इसका आंसर क्या आएगा, फर्स्ट आ जाएगा। तो ये शब्द जो ना बड़ा महत्वपूर्ण होता है ऐसे क्वेश्चनों के लिए, ऐसा ये क्योंकि बीच में लगा करके चेक कर लिया करो इसके कारण को, क्या ये बात इसके साथ सही मैच हो रही है या नहीं हो रही। तो वो फैयाज खां वाला जो हमने देखा था कि वो उसके प्रवर्तक थे, है ना, उसके आगरा घराने के, क्योंकि उनके फादर का साहब का नाम ये था, तो ये तो कोई रीजन हुआ नहीं, बात दोनों सही थी लेकिन उसकी सही व्याख्या नहीं बन रही थी, इसलिए उसका आंसर हमारा सेकंड आया था और इसका आंसर हमारा क्या आएगा, फर्स्ट। अब ये लास्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, बिलावल में किस रागों को बदलकर तोड़ी का सप्तक मिलेगा। देखो बिलावल में क्या सारे शुद्ध होते हैं और तोड़ी में कौन से स्वर लगते हैं, रे गा धा कोमल और महातीव्र, ये हमने बात की थी। तो अगर बिलावल में ये स्वर बदल देते हैं तो हमें कौन सा राग मिल जाएगा, राग तोड़ी मिल जाएगा। तो रे कोमल भी बदल देंगे, गंधार कोमल भी बदल देंगे और धैवत कोमल को भी बदल देंगे और मध्यम तीव्र को बदल देंगे। तो सी को छोड़ करके हमारे सारे आ गए, A B D E, A B A B नहीं ए बी डी ई, तो इसलिए हमारा आंसर इसका क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो इस तरह का जो पेपर था ये हमने देखा, ये एनटीए ने अभी लिया है CUET का एमए के लिए एंट्रेंस एग्जाम संगीत विषय का। तो बड़े सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे, ज़्यादा इसमें कुछ वो नहीं था और आराम से इनको हम कर भी सकते हैं। और अगर कोई दिक्कत अगर किसी को लगी है किसी भी पर्सन में तो आप मैं कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। और साथ में मैं डिस्क्रिप्शन में अपने आ, क्या नाम है जो एक लयकारी वाली क्लास है उसके बारे में डाल दूंगा, आप देख सकते हैं पूरी क्लास उसमें लयकारी के बारे में अच्छे से बताया गया है, अच्छे से पढ़ाया गया है हर चीज़ के बारे में। आपने एक बार देख ली तो उस चीज़ को भूल नहीं पाएंगे। साथ में जो है Telegram का लिंक भी डाल दिया जाएगा जिससे आप उसमें जुड़ सकते हैं और लेटेस्ट अपडेट पा सकते हैं, क्लासेस को लेकर के हो या कोई वैकेंसी आ रही हो संगीत में या कोई रिजल्ट आया हो या कोई एडमिट कार्ड आ रहे हो ना, तो या है ना, तो ये सब चीज़ें उसमें हर टाइम टू टाइम अपडेट आपको वहाँ पे मिलती रहेगी हर चीज़ को लेकर के। साथ में आपको फेसबुक और हमारी इंस्टाग्राम जो आईडी है उसका भी लिंक आपको दे दिया जाएगा, वहाँ पे भी अपडेट्स डलती रहती है। तो आप इसमें और साथ में हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी वहाँ पे मिलेगा। जिसको भी क्लासेस अच्छी लगी हैं, ज्वाइन करना चाहते हैं, चाहे आप किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप UGC NET JRF के लिए कर रहे हो या फिर आप कोई भी स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए TGT, PGT, PRT या DSSSB या कोई Assistant-Professor, कोई भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमसे जुड़ सकते हैं, क्लासेस ले सकते हैं। तो यहाँ पे जुड़ने के लिए आपको Telegram पे सिंपली जाना है और वहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप फिल कर देना, या आप आपको वहाँ से आप कॉन्टैक्ट नंबर भी ले सकते हैं, आप डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं, या व्हाट्सएप पे भी कर सकते हैं मैसेज, ठीक है। तो ये हमारे क्लासेस थी आज की, और अगर कोई डाउट या दिक्कत रहती है तो अब कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है, आप कभी भी कुछ भी चीज़ पूछ सकते हैं।